अगर आप लोग मध्य प्रदेश के किसी भी गवर्नमेंट एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं जिसमें आप देखिए मध्य प्रदेश करंट अफेयर्स से क्वेश्चंस पूछे जाते हैं, मध्य प्रदेश में जो घटनाएँ घटती रहती हैं उनसे क्वेश्चंस अगर पूछे जाते हैं तो ये क्लास आप लोगों के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण रहने वाली है। चाहे आप लोग MPPSC की तैयारी कर रहे हो या फिर आप देखिए शिक्षक टीचर्स के लिए होता रहता है वर्ग 1 2 3 के लिए, पुलिस कांस्टेबल के लिए होते रहते हैं पेपर, एसआई दरोगा, जेल प्रहरी, पटवारी के लिए होते रहते हैं। और इन सब के पुराने क्वेश्चंस पेपर उठा के देखे होंगे, और अगर नहीं देखें तो कम से कम 4 से 5 साल पुराने क्वेश्चन पेपर उठा के जरूर देखिएगा। तो आप देखेंगे कि अच्छी खासी संख्या में MP करंट अफेयर्स से आपकी परीक्षाओं में क्वेश्चंस पूछे जाते हैं। और अभी तक जनवरी से लेकर जुलाई तक की सभी जो घटनाएँ रही हैं एक एक महीने को हम लोगों ने कवर कर लिया है। और मध्य प्रदेश करंट अफेयर्स 2022 के नाम से जो आपकी प्लेलिस्ट सूची बनी हुई है उसमें हर महीने का करंट अफेयर्स की क्लास आपको मिल जाएगी। आज की इस क्लास में हमें अगस्त 2022 में जो घटनाएँ घटी हैं उनका एक ओवरव्यू लेना है और जो परीक्षा की दृष्टि से महत्वपूर्ण पॉइंट हो सकते हैं उनके बारे में हमें बात करनी है। एक बार हम लोग मध्य प्रदेश को देख लेते हैं। देखिए हमारा प्यारा भारत है और इसमें बीच में आप लोगों को मध्य प्रदेश देखने को मिलेगा और इसी पे इसीलिए आप लोग हृदय प्रदेश भी कहते हैं, मध्य प्रदेश भी कहते हैं। 1 नवंबर 1956 में इसे राज्य बनाया गया था और 1 नवंबर को आप लोग मध्य प्रदेश दिवस मनाते हैं। इसकी सीमा आप देखिए उत्तर प्रदेश, राजस्थान, गुजरात, महाराष्ट्र, छत्तीसगढ़ से लगती है। और आप देखें छत्तीसगढ़ पहले मध्य प्रदेश का हिस्सा हुआ करता था और छत्तीसगढ़ जब तक मध्य प्रदेश का हिस्सा था क्षेत्रफल में सबसे बड़ा राज्य आपका एमपी ही था, मध्य प्रदेश था। 1 नवंबर सन 2000 में मध्य प्रदेश से अलग करके छत्तीसगढ़ राज्य बना बना दिया गया था। और अब आप देखेंगे कि क्षेत्रफल में दूसरे नंबर पर आता है मध्य प्रदेश, पहले पर राजस्थान आता है। और मध्य प्रदेश का क्षेत्रफल 3,08,252 वर्ग किलोमीटर में फैला हुआ है। यहाँ विधानसभा में 230 सीटें हैं, राज्यसभा में 11 सीटें हैं, लोकसभा में आपको 29 सीटें देखने को मिलेंगी। तो इसी के बारे में बात करनी है। चलिए पहली हम लोग घटना देखते हैं। ये 1 अगस्त 2022 की घटना है। केंद्रीय सड़क परिवहन और राज्य मंत्री हमारे नितिन गडकरी और मध्य प्रदेश के मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान ने इंदौर में 2300 करोड़ रुपए लागत की 119 किलोमीटर लंबी 5 सड़क परियोजनाओं का शिलान्यास और वन वे साइड इम्यूनिटी का लोकार्पण किया है। आपको मालूम है सबसे अच्छे अगर मंत्रियों की बात होती है तो टॉप पर नाम आता है नितिन गडकरी साहब का। हर पार्टी के नेता आप देखिए इनकी तारीफ करते हैं और ऐसे भारत के इतिहास में कम ही नेता देखने को मिलते हैं जो हर पार्टी को पसंद आते हैं। और इस अवसर पर केंद्रीय मंत्री गडकरी ने कहा कि प्रदूषण से मुक्ति के लिए वाहनों में ईंधन के गैर परंपरागत स्रोतों का उपयोग किया जाना चाहिए और इसके लिए electric, biogas, biodiesel, green hydrogen, biomethanol आदि गैर पारंपरिक स्रोतों से संचालित वाहनों को बढ़ावा दिया जाना चाहिए। और केंद्रीय मंत्री ने कहा है कि केंद्र सरकार द्वारा सड़कों और इससे जुड़ी अधोसंरचनाओं का तेजी से विकास किया जा रहा है और 2014 के बाद अकेले मध्य प्रदेश में 2.5 लाख करोड़ रुपए लागत के कार्य स्वीकृत, निर्मित और प्रगतिरत हैं। इसे बढ़ाकर 2024 तक चार लाख करोड़ रुपए, चार लाख करोड़ रुपए कर दिया जाएगा। और उन्होंने मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान के आग्रह पर मध्य प्रदेश में सड़क संबंधी विभिन्न विकास परियोजनाओं को मंजूरी देने की घोषणा की है और इसमें प्रमुख रूप से 20 फ्लाईओवर और आप देखें 14 स्थलों पर रोपवे के संबंधी कार्य शामिल हैं। और केंद्रीय सड़क परिवहन राज्य मंत्री वीके सिंह ने कार्यक्रम को वर्चुअली संबोधित करते हुए कहा है कि मध्य प्रदेश के 52 जिले नेशनल हाईवे से जुड़ गए हैं और सड़कों का तेजी से विकास भी हो रहा है और इससे परिवहन सुधार के साथ साथ पीथमपुर औद्योगिक क्षेत्र को भी लाभ मिलेगा और सड़कों के निर्माण में से उद्योग, व्यापार और रोजगार भी आपके बढ़ेंगे। और मध्य प्रदेश के शहरी क्षेत्रों में यातायात को सुगम बनाने और पर्यटकों को बेहतर कनेक्टिविटी देने के उद्देश्य से रोपवे निर्माण योजना शुरू की जाएगी और इस योजना का मूल आधार देने के लिए ब्रिलियंट कन्वेंशन सेंटर में मध्य प्रदेश लोक निर्माण विभाग और भारत सरकार की कंपनी राष्ट्रीय राजमार्ग रसद प्रबंधन लिमिटेड के मध्य एमओयू साइन किया गया है। और रोपवे निर्माण के लिए मध्य प्रदेश शासन द्वारा रेलवे स्टेशन से महाकाल मंदिर उज्जैन, रामजा रामराजा मंदिर ओरछा, ग्वालियर किला से फूलबाग और कोलकाता से Nadra bus stand Bhopal via Govindpura, गोल जोड़ तिराहा कोलार रोड से न्यू मार्केट भोपाल, रहली पाटन मार्ग से टिकिटोरिया माता मंदिर रहली, मांडू प्रवेश द्वार से आप देखिए रूमती महल और सिद्धवारकूट जैन मंदिर से राजेश्वर आश्रम ओंकारेश्वर, नर्मदा नदी तट से आप देखिए सैलानी टापू ओंकारेश्वर और रने रने फॉल से केन नदी तट, तट खजुराहो, रायसेन पार्किंग से रायसेन किला, शिव मंदिर पार्किंग से चौरागढ़ शिव मंदिर पचमढ़ी और पातालकोट तामिया तथा अमरकंटक में दूध धारा से कपिल धारा स्थल चयनित किए गए हैं। और पर्यटन क्षेत्र हमारी अर्थव्यवस्था में एक बड़ा योगदान भी देता है, याद रखिएगा। रोपवे निर्माण से न केवल सस्टेनेबल डेवलपमेंट तथा पर्यावरण संरक्षण पर फोकस करते हुए प्रदेश में ट्रांसपोर्ट का विकास किया जा सकेगा, बल्कि इससे न्यूनतम भूमि अधिग्रहण, प्रदूषण नियंत्रण, कार्बन फुटप्रिंट कम करने जैसे लक्ष्यों की पूर्ति भी होगी इससे। अगली खबर की तरफ चलते हैं। एक अगस्त, एक अगस्त 2022 को मध्य प्रदेश के प्रमुख सचिव और पर्यटन संस्कृति शिवशेखर शुक्ला और प्रमुख सचिव नगरीय विकास और आवास संजय दुबे ने होटल ताज लेक फ्रंट में ओरछा से संबंधित दो प्रोजेक्ट की समीक्षा की है। ओरछा आपका निवाड़ी जिले में पड़ता है ना, उसी की बात हो रही है। और इसमें यूनेस्को विश्व धरोहर में ओरछा को सम्मिलित करने हेतु नॉमिनेशन डोजियर बनाने, यूनेस्को के यूनेस्को के हिस्टोरिक अर्बन लैंडस्केप में मैनेजमेंट प्लान के संबंध में प्रेजेंटेशन तथा प्रमुख बिंदुओं पर चर्चा हुई है। और प्रमुख सचिव शिवशेखर शुक्ला ने यूनेस्को और द्रोणा संस्था द्वारा दिए जा रहे सुझाव पर भी पर ही योजनाओं का क्रियान्वयन करने के निर्देश दिए और साथ ही ओरछा को यूनेस्को विश्व धरोहर की सूची में सम्मिलित करने के लिए हर संभव प्रयास और आवश्यक कार्रवाई करने की बात कही जा रही है। और द्रोणा की डायरेक्टर डॉक्टर शिखा जैन ने ओरछा को यूनेस्को विश्व धरोहर में शामिल करने के लिए बनाए जा रहे नॉमिनेशन डोजियर का प्रेजेंटेशन दिया है। और यूनेस्को की कंसल्टेंट निशांत उपाध्याय ने यूनेस्को द्वारा हिस्टोरिक अर्बन लैंडस्केप में बनाए जा रहे मैनेजमेंट प्लान और धरातल पर किए गए कार्यों की जानकारी भी दी है। क्या दी है? जानकारी भी दी है। और यूनेस्को ने नई दिल्ली के कल्चरल कल्चरल सेक्टर की प्रमुख जूनही हान ने कहा है कि ओरछा की सांस्कृतिक एवं ऐतिहासिक विरासत मध्य प्रदेश ही नहीं बल्कि पूरे भारत के लिए गौरव का विषय है। और आप लोगों को बता दूं कि जो भगवान राम का संबंध भी यहाँ से माना जाता है। और 2011 में आप देखेंगे कि 2011 में 2021 में ग्वालियर ओरछा का चयन यूनेस्को द्वारा हिस्टोरिक अर्बन लैंडस्केप में मैनेजमेंट प्लान बनाने के लिए किया गया है। और इन शहरों का चयन भारत ही नहीं साउथ एशिया के देशों में यूनेस्को द्वारा आप देखेंगे प्रथम बार किया जा रहा है, किया गया है। और देखिए यूनेस्को है या इस तरह के अन्य संगठनों, इनके बारे में जरूर आप लोगों को एक सामान्य जानकारी रखनी चाहिए अपने पास, क्योंकि इनसे क्वेश्चंस पूछे जाते हैं। यूनेस्को की स्थापना 16 नवंबर 1945 में हुई थी और इसका हेडक्वार्टर पेरिस फ्रांस में देखने को मिलेगा। कहाँ? पेरिस फ्रांस में आपको देखने को मिल जाएगा। अगली खबर की तरफ चलते हैं हम लोग। ये आप देखेंगे अगली खबर है आपकी, हाल ही में वन विभाग के सूत्रों ने बताया कि वन विहार नेशनल पार्क की डिजाइन में तीसरी बार बदलाव किया जा रहा है। और याद रहे जनवरी 2021 में मुख्यमंत्री चौहान ने वन विभाग के अधिकारियों को एक बैठक में वन विहार को सिंगापुर जू की तरह विकसित करने का निर्देश दिया था। ये भोपाल में वन विहार देखने को मिलता है। इसके बाद इको पर्यटन बोर्ड के सीईओ एस एस राजपूत ने इसकी ड्राइंग डिजाइन बनवाई थी और वन विहार के सिंगापुर को सिंगापुर की जू की तर्ज पर बनाया जा रहा है। और खासतौर पर गेट नंबर एक की डिजाइन पर कई तरह के इनोवेशन होने थे। और यहाँ पर आप देखें गिरने वाले झरने के साथ पास सेल्फी पॉइंट, लेपर्ड बाड़े के पास स्कॉई वॉक बनाना था। अब सर गेट नंबर एक की नई डिजाइन बन रही है जिसे भीमबेटका की तर्ज पर बनाया जा रहा है। भीमबेटका भी मध्य प्रदेश में ही देखने को मिलता है। और वन विभाग के सूत्रों का कहना है कि समिति द्वारा स्वीकृत ड्राइंग डिजाइन में इको टूरिज्म के अधिकारियों ने नई ने कई तरह की खामियां निकाली और इसके बाद नई डिजाइन बन, बनवाई गई है। वन विहार व इको टूरिज्म के अधिकारियों के बीच सहमति नहीं बनने से डिजाइन रिजेक्ट कर दी गई थी। ठीक है, तो ये भी याद रखिएगा। अगली खबर की तरफ चलते हैं।
ये 2 अगस्त 2022 को मध्य प्रदेश के ऊर्जा मंत्री प्रद्युम्न सिंह तोमर ने बताया कि जर्मनी के के एफ डब्ल्यू बैंक द्वारा वित्त पोषित प्रोजेक्ट का अंतिम कार्य Madhya Pradesh power transmission company ने पूरा कर लिया है। और इसमें आप देखें 400 केवी अष्टा उज्जैन डबल सर्किट लाइन ऊर्जीकृत की गई है। और इसमें आप देखेंगे कि ऊर्जा मंत्री ने बताया कि पूरे देश में गैर परंपरागत ऊर्जा स्रोतों से उत्पन्न बिजली के सहज ट्रांसमिशन के लिए ग्रीन एनर्जी कॉरिडोर बनाने के लिए कुछ राज्यों में से मध्य प्रदेश को भी चुना गया है। और कुल प्रोजेक्ट आप देखें दो, दो हजार एक सौ करोड़ यानी कि इक्कीस सौ करोड़ रुपए से में से चार आठ सौ चालीस करोड़ रुपए का लोन जर्मनी के बैंक के एफ डब्ल्यू ने स्वीकृत किया है। और इन कार्यों को Madhya Pradesh power transmission company ने निर्धारित लक्ष्य से पहले ही पूरा कर लिया है। मध्य प्रदेश पावर ट्रांसमिशन कंपनी के अधीक्षण अभियंता इंजीनियर एम एम ढोके ने बताया कि स्कीम में प्रदेश, प्रदेश में 400 केवी के 3 सब स्टेशन, 220 केवी के 7 सब स्टेशन, 400 केवी के 5 डबल सर्किट लाइन है, 220 केवी की 15 डबल सर्किट लाइन है और 120 केवी की 26 डबल सर्किट की कुल सत्ताईस सौ तिहत्तर सर्किट किलोमीटर अति उच्च आप देखेंगे दाब लाइनें निर्मित की गई हैं। और इसकी स्कीम के तहत 400 केवी की 1890 एम वी ए क्षमता और 220 केवी में आप देखेंगे 2400 M V A V A V A क्षमता और 132 केवी में चार सौ अंठानवे एम वी ए कुल सैंतालीस सौ अठासी एम वी ए अतिरिक्त ट्रांसफॉर्मेशन की क्षमता Madhya Pradesh power transmission company की ट्रांसमिशन में नेटवर्क में जोड़ी गई है। और ग्रीन एनर्जी कॉरिडोर स्कीम में मध्य प्रदेश पावर ट्रांसमिशन कंपनी ने सागर, उज्जैन, मंदसौर में 400 केवी के सब स्टेशन सेंधवा, कानवन, जावरा, सैलाना, गुड़गांव, रतनगढ़, नलखेड़ा में 220 केवी के सब स्टेशन, 132 केवी के दो अतिरिक्त ट्रांसफार्मर स्थापित कर ऊर्जाकृत किए हैं। तो ये आंकड़े भी याद रखा करिएगा। अगली खबर है आपकी, कब की है? 3 अगस्त को मध्य प्रदेश की प्रमुख सचिव पर्यटन एवं संस्कृति एवं प्रबंधन संचालक टूरिज्म बोर्ड शिव शेखर शुक्ला ने बताया कि एमपी, एमपी टूरिज्म को वेलनेस रेडियो कैंपेन के लिए प्रतिष्ठित E four M golden mics award 2022 से सम्मानित किया गया है। ताज होटल मुंबई में आयोजित अवार्ड के 10वें संस्करण में उप संचालक दीपिका राय चौधरी ने पर्यटन विभाग की ओर से यह पुरस्कार ग्रहण किया है। और प्रमुख सचिव शुक्ला ने बताया कि मध्य प्रदेश पर्यटन को रेडियो कैंपेन खुशियां खुशियां तेरे पीछे चले को क्रिएटिव श्रेणी में ब्रॉन्ज अवार्ड मिला है। और याद रहे, गोल्डन माइक पुरस्कार एक्सचेंज चार मीडिया ग्रुप द्वारा दिया जाने वाला प्रमुख रेडियो विज्ञापन पुरस्कार है। यह creativity promotion innovation broadcaster regional language radio सहित श्रेणियों में दिया जाता है। तो ये भी आपको देखने को मिलेगा। अगली खबर की तरफ चलते हैं। ये 3 अगस्त 2022 को केंद्रीय वन, पर्यावरण और जलवायु परिवर्तन मंत्रालय द्वारा 5 राज्यों के 10 जल स्थलों को रामसर साइट का दर्जा दिया गया है और जिसमें आप देखिए मध्य प्रदेश के इंदौर जिले का सिरमौर तालाब भी शामिल है। और इसके साथ ही मध्य प्रदेश में अब तीन रामसर साइट हो गई हैं। एक 26 जुलाई 2022 को शिवपुरी जिले की माधव राष्ट्रीय उद्यान में स्थित शंख सागर झील को रामसर साइट का दर्जा मिला है, जबकि भोपाल की बड़ी झील बड़ा तालाब भूतताल पहले से ही रामसर साइट में स्थित है, शामिल है। और केंद्रीय वन पर्यावरण और जलवायु परिवर्तन मंत्रालय द्वारा नामित किए गए दस नए रामसर साइट में तमिलनाडु के छह, गोवा और कर्नाटक, मध्य प्रदेश और उड़ीसा के एक एक स्थल शामिल हैं। और इनको मिलाकर भारत में अंतर्राष्ट्रीय महत्व के रामसर साइट की संख्या चौंसठ हो गई है। ये आधभूमि भूमिया स्थल देश में बारह लाख पचास हजार तीन सौ इकसठ हेक्टेयर क्षेत्र में फैली हैं। और इससे पहले 26 जुलाई 2022 को केंद्रीय वन पर्यावरण और जलवायु परिवर्तन मंत्रालय ने देश में पांच स्थलों को रामसर साइट्स घोषित किया था। इसमें तमिलनाडु के तीन, मिजोरम में एक और मध्य प्रदेश में एक आर्द्रभूमि शामिल थी। इनको मिलाकर देश में रामसर स्थलों की कुल संख्या उनचास से बढ़कर चौवन हो गई थी उस समय। और झील संरक्षण के संबंध में ईरान के रामसर नगर में ईरान के रामसर नगर में उन्नीस सौ इकहत्तर में हुई एक अंतर्राष्ट्रीय संधि के आधार पर अंतर्राष्ट्रीय महत्व की वेटलैंड साइट्स की सूची संधारित की जाती है। और विश्व में हो रहे जलवायु असंतुलन और परिवर्तन के दौर में रामसर साइट की भूमिका विश्व के पर्यावरण सुधार में अति महत्वपूर्ण है। यहाँ आप लोगों से दो सवाल हैं। एक तो आप देखिए वेटलैंड डे कब मनाया जाता है, आर्द्रभूमि दिवस कब मनाया जाता है। दूसरा आपको बताना है पर्यावरण दिवस कब मनाया जाता है। बड़े क्वेश्चंस पूछे जाते हैं और बड़े ही सरल हैं। अगली खबर चार अगस्त 2022 को मध्य प्रदेश के भोपाल के कुशाभाऊ ठाकरे हॉल में 600 मेगावाट की ओंकारेश्वर फ्लोटिंग सौर परियोजना के अनुबंध पर हस्ताक्षर ऊर्जा साक्षरता अभियान की ऊर्जा आकलन मार्गदर्शिका का विमोचन किया गया है। और मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान की उपस्थिति में N H D C limited, M A M P energy और H S J V N limited के साथ अनुबंध हस्ताक्षर और उनका आदान प्रदान किया गया है। और मुख्यमंत्री ने इस अवसर पर कहा है कि 2027 तक मध्य प्रदेश की नवीकरणीय ऊर्जा क्षमता 20,000 मेगावाट होगी और मध्य प्रदेश को हार्ट ऑफ इंडिया के साथ लंग्स ऑफ इंडिया बनाने के मार्ग पर राज्य सरकार अग्रसर है। और मुख्यमंत्री ने कहा है कि विश्व में वर्तमान में 10 फ्लोटिंग सोलर प्लांट हैं। ओंकारेश्वर परियोजना जल पर बनने वाली विश्व की सबसे बड़ी फ्लोटिंग सौर सौर परियोजना होगी और इसके प्रथम चरण में आप देखिए 278 मेगावाट की क्षमता स्थापित होगी। इस परियोजना के क्रियान्वयन में भूमि की आवश्यकता नहीं है और परिणाम स्वरूप किसी का विस्थापन नहीं भी नहीं होगा इससे। और यह वैज्ञानिक रूप से प्रमाणित है कि जल आधारित परियोजना में बिजली का उत्पादन भूमि आधारित सोलर परियोजना की तुलना में अधिक होता है। पानी की सतह पर सौर पैनल लग जाने से पानी भाप बनकर नहीं उड़ेगा, इससे 60 से 70 प्रतिशत तक पानी को भी बचाया जा सकेगा। और मुख्यमंत्री ने कहा है कि परियोजना से 10 lakh metric ton carbon dioxide के उत्सर्जन को रोका जा सकेगा या एक करोड़ बावन लाख पेड़ लगाने के बराबर होगा। और उन्होंने ये भी कहा कि मध्य प्रदेश 2030 तक अपनी ऊर्जा आवश्यकता की पूर्ति नवीकरणीय ऊर्जा करने ऊर्जा से करने के लिए मिशन मोड में काम कर रहा है। और राज्य सरकार ने नई नवीकरणीय ऊर्जा नीति 2022 का क्रियान्वयन भी आरंभ कर दिया है। प्रदेश में ग्रीन सिटी के विकास की अवधारणा को भी मूर्त रूप दिया जा रहा है। छतरपुर, मुरैना, आगर, शाजापुर और नीमच जिलों में सौर परियोजनाओं पर काम भी चल रहा है।
और ग्राम स्तर पर आप देखेंगे, ग्राम स्तर तक सोलर पैनल के उपयोग को प्रोत्साहित किया जा रहा है और सभी शासकीय कार्यालयों की छतों पर सौर पैनल लगाए जा रहे हैं। चंबल के बीड़ों की भूमि को सुधार कर क्षेत्र का उपयोग सौर ऊर्जा उत्पादन में किया जा रहा है। मुख्यमंत्री ने भी कहा है कि ग्लोबल वार्मिंग और जलवायु परिवर्तन जैसी समस्याओं का सामना जन भागीदारी से ही किया जा सकता है। ऊर्जा साक्षरता अभियान की ऊर्जा अभियान की ऊर्जा आकलन मार्गदर्शिका का विमोचन भी इसी उद्देश्य से किया गया है। अभियान में स्कूल, कॉलेज के विद्यार्थियों और जनसाधारण को बिजली बचाने के लिए संवेदनशील और जिम्मेदारी पूर्ण व्यवहार हेतु प्रेरित और प्रशिक्षित करना होगा। मध्य प्रदेश ऊर्जा विकास निगम के अध्यक्ष गिरिराज दंडोतिया ने कहा है कि ओंकारेश्वर परियोजना जलवायु परिवर्तन की चुनौतियों के बीच ऊर्जा को सुरक्षित स्रोत है और इससे भूमि की भी बचत होगी, इस जिसका उपयोग प्रदेश में कृषि और अन्य उद्योगों की स्थापना में किया जा सकता है। अब आप देखिए, सूर्य भगवान से ऊर्जा बनाने की बात हो रही है, सोलर प्लेट जो लगाई जाती है, बहुत सारी भूमि खाली पड़ी हुई है, अरे भाई वहां लगा दीजिए, ठीक है, और इससे पर्यावरण को भी फायदा होगा और नवीकरणीय ऊर्जा के स्रोत भी जनरेट हो जाएंगे। अगली खबर 5 अगस्त 2022 को मध्य प्रदेश के चिकित्सा शिक्षा मंत्री विश्वास कैलाश सारंग ने प्रदेश में पीपीपी मॉडल पर आधारित चिकित्सा महाविद्यालय शुरू करने हेतु आयोजित समीक्षा बैठक में प्रथम चरण में प्रदेश के 5 जिलों में चिकित्सा महाविद्यालय की स्थापना करने का निर्णय लिया है। और इसमें आप देखेंगे प्रथम चरण में भोपाल, इंदौर, जबलपुर, बालाघाट, कटनी में पीपी मॉडल पर मेडिकल कॉलेज शुरू करने का निर्णय लिया गया है। मंत्री ने निर्देश दिए कि मेडिकल कॉलेज की स्थापना DBFOT design build finance operate and transfer model पर पीपी पार्टनर द्वारा पीपीपी पार्टनर द्वारा की जाएगी और इसके अंतर्गत निजी निवेशकों द्वारा medical college, hostel, residential complex, उपकरण, बुक्स एवं जर्नल जर्नल्स आदि का व्यय वहन करना शामिल है। और राज्य सरकार द्वारा मेडिकल कॉलेज की स्थापना के लिए निजी निवेशकों को निन्यानवे वर्ष यानी कि साठ वर्ष प्लस उनतालीस वर्ष की लीज पर भूमि उपलब्ध कराई जाएगी। इसके अतिरिक्त निजी निवेशक को 300 बिस्तरों वाला अस्पताल भवन भी राज्य सरकार द्वारा उपलब्ध कराया जाएगा। और बैठक में निर्णय लिया गया है कि उपलब्ध कराई गई भूमि पर निजी निवेशक द्वारा स्वयं के व्यय से मेडिकल कॉलेज का निर्माण किया जाएगा और उसका संचालक संचालन एवं संधारण उसी के द्वारा होगा। पीपीपी मॉडल आधारित अस्पतालों में आयुष्मान मरीजों के साथ ही आर्थिक रूप से कमजोर मरीजों को भी निःशुल्क उपचार मिल सकेगा। वहीं गैर आयुष्मान मरीजों को बाजार दर पर उपचार की सुविधा उपलब्ध होगी यहाँ। और याद रहे, भारत सरकार के पीपीपी मॉडल पर मेडिकल कॉलेज की स्थापना नीति के अनुसार राज्य सरकार की वर्तमान संचालित मेडिकल कॉलेज को ट्रेनिंग हॉस्पिटल के रूप में परिवर्तित कर 100 एमबीबीएस सीट के प्रवेश के लिए पीपीपी आधारित मेडिकल कॉलेज की स्थापना की जाएगी। तो आज स्वास्थ्य व्यवस्था के लिए बात हो रही है। आपको पता है कई देश ऐसे हैं, विकसित देश, जहां आप देखते हैं स्वास्थ्य व्यवस्था बिल्कुल फ्री है। अगली खबर 5 अगस्त 2022 को मध्य प्रदेश की पैरा एथलीट पूजा ओझा ने हैलीफैक्स कनाडा में आयोजित पैरा कायाकिंग और कैनोइंग स्प्रिंट वर्ल्ड चैंपियनशिप में वी एल वन महिलाओं की 200 मीटर रेस में रजत पदक जीता है पूजा ओझा ने। पैरा एथलीट कहने का मतलब है कि विकलांग, जो विकलांग रहते हैं, ठीक है। और भिंड की रहने वाली पूजा ने वी एल वन महिलाओं की 200 मीटर रेस में एक अनुपात चौंतीस अनुपात अठारह के समय के साथ रजत पदक जीता है। हैमबर्ग हैमबर्ग की खिलाड़ी लिले मोर कोपर ने एक उनतीस उन्यासी समय के साथ स्वर्ण पदक जीता है। भारत की ओर से दो खिलाड़ियों ने इस प्रतियोगिता के लिए क्वालिफाई किया था, एक पूजा ओझा और दूसरे सुरेंद्र कुमार थे। सुरेंद्र कुमार ने वी एल वन पुरुष की 200 मीटर श्रृंखला में पांचवा स्थान प्राप्त किया। सुरेंद्र ने अपनी दौड़ एक बाईस संतानवे समय में पूरी की है। और याद रहे, पूजा पूजा ने राष्ट्रीय चैंपियनशिप में छह बार स्वर्ण पदक जीता है और विश्व चैंपियनशिप के लिए क्वालिफाई करने वाली पहली भारतीय महिला पैरा एथलीट है। वर्तमान में वो दुनिया के शीर्ष पैरा कैनो कैनो खिला, कैनो खिलाड़ियों में से में नौवें स्थान पर हैं। कितने? नौवें स्थान पर हैं। इन्हें आप लोग अपनी स्क्रीन पर भी देख रहे होंगे। अगली खबर है आपकी 7 अगस्त 2022 को मध्य प्रदेश के मुख्यमंत्री साहब ने राष्ट्रपति भवन में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की अध्यक्षता में आयोजित नीति आयोग की शासी परिषद की सातवीं बैठक को संबोधित करते हुए कहा है कि भारत को पांच मिलियन ट्रिलियन डॉलर अर्थव्यवस्था बनाने के लिए मध्य प्रदेश द्वारा 550 बिलियन डॉलर का योगदान दिया जाएगा। और नीति आयोग की बात करें तो आप सभी जानते हैं कि योजना आयोग को प्रतिस्थापित करके 2015 में ये आया था। बैठक में मुख्यमंत्री ने बताया कि प्रदेश में वर्ष 2020 में ही आत्मनिर्भर मध्य प्रदेश का रोड मैप विकसित कर लिया गया था और मध्य प्रदेश ने वर्ष 2021-22 में चौहत्तर प्रतिशत की विकास दर हासिल की है और प्रदेश सकल घरेलू उत्पाद का चार प्रतिशत पूंजीगत व्यय कर रहा है और वित्त वर्ष 22-23 के लिए पूंजीगत व्यय हेतु अड़तालीस हजार आठ सौ करोड़ रुपए का प्रावधान किया गया है, जो अब तक का सर्वाधिक है। और आप देखें, मुख्यमंत्री ने कहा है कि प्रदेश में सरसों, ग्रीष्मकालीन मूंग के रकबे में बढ़ोतरी दर्ज की गई है और गेहूं धान के स्थान पर कृषि विविधीकरण प्रोत्साहन योजना के माध्यम से दाल, रागी, जौ, मोटे अनाज, कोदो, कुटकी, रामतिल, तिल, मसाले, औषधीय फसलें, फलों और सब्जियों के उत्पादन को बढ़ावा दिया जा रहा है। क्या किया जा रहा है? बढ़ावा दिया जा रहा है। और इस योजना में आईटीसी, पतंजलि, देहात जैसी प्राइवेट कंपनियों से एक लाख छियासी हजार हेक्टेयर क्षेत्र में कृषि विविधीकरण में तेरह प्रस्ताव प्राप्त हुए हैं, जिनमें से दो प्रस्तावों को स्वीकृति भी दे दी गई है। और चौहान साहब ने कहा है कि राज्य सरकार द्वारा देवारण्य योजना प्रारंभ की गई है और जिसमें तीन वर्षों में दस हजार हेक्टेयर भूमि में औषधीय पौधों का उत्पादन किया जाएगा। और पिछले पांच सालों में प्रदेश में ग्यारह हजार हेक्टेयर क्षेत्र में मिशन मोड में बांस उत्पादन किया गया है। और प्राकृतिक खेती को बढ़ावा देने के लिए मध्य प्रदेश राज्य प्राकृतिक कृषि बोर्ड का गठन किया गया है। और खेती में आधुनिक तकनीक का उपयोग के बारे में जानकारी देते हुए मुख्यमंत्री ने बताया कि फसल बीमा पंजीयन को राज्य के लैंड रिकॉर्ड से जोड़ा गया है और जिससे ओवर और डुप्लीकेट इंश्योरेंस को रोकने में सफलता मिलेगी और साथ ही बीमा भुगतान में उपज आकलन के लिए सैटेलाइट आधारित रिमोट सेंसिंग तकनीक का उपयोग किया जा रहा है।
और प्रौद्योगिकी के इन प्रभावी उपयोग से कृषि सेक्टर में लगभग पच्चीस सौ, दो हजार पाँच सौ करोड़ रुपए की बचत संभावित है। और किसानों और राजस्व अमले की सुविधा के लिए ई गिर, गिरदावरी एप्लीकेशन द्वारा लागू कर दिया गया है। और किसानों को अपनी उपज का विक्रय कर अपने घर से उचित मूल्य पर करने के लिए फार्म गेट ऐप भी विकसित किया गया है। और प्रदेश में कृषि यंत्रों में सब्सिडी का भुगतान ई रूपी वाउचर से करने का निर्णय लिया गया है। और राष्ट्रीय शिक्षा नीति के क्रियान्वयन पर चर्चा करते हुए मुख्यमंत्री ने यह भी बताया कि 2021 के राष्ट्रीय उपलब्धि सर्वे में मध्य प्रदेश बड़ी छलांग लगाकर देश में पांचवें स्थान पर पहुंच गया है। और प्रदेश में एडॉप्ट इन आंगनबाड़ी अभियान से आंगनबाड़ियों के कायाकल्प में जनता को जोड़ने का सफल अभियान चलाया जा रहा है। और मुख्यमंत्री साहब ने भोपाल के गांधी मेडिकल कॉलेज में सत्र 2022-23 से एमबीबीएस की पढ़ाई हिंदी माध्यम में प्रारंभ की जा रही है। और साथ ही प्रदेश के छह इंजीनियरिंग कॉलेजों में बीटेक कार्यक्रम और छह पॉलिटिकल कॉलेज में डिप्लोमा पाठ्यक्रम की हिंदी में पढ़ाई की व्यवस्था की गई है। अब हिंदी में भी आप लोग डॉक्टरी की पढ़ाई पढ़ेंगे। और मुख्यमंत्री ने प्रदेश में सुशासन की दिशा में की जा रही पहलों की जानकारी देते हुए देश में पहली बार राज्य में राज्य सांख्यिकी आयोग का गठन किया गया है और जिसके द्वारा विकासखंड से लेकर राज्य स्तर पर आंकड़ों को एकत्रित करने, उनका विश्लेषण करने का कार्य किया जाएगा। और प्रदेश में 50 आकांक्षी विकास खंडों का निर्धारण कर उनके विकास का तंत्र विकसित किया गया है। और प्रदेश में नई जल नीति और नई सहकारिता नीति का भी निर्माण किया जा रहा है, ये भी देखने को मिलेंगे। अगली खबर है आपकी, ये आप देखिए 7 अगस्त 2022 को हथकरघा शिल्पियों और बुनकरों की कला को सम्मानित करने और हथकरघा उद्योग को समृद्ध करने हेतु गोहर महल में आयोजित आठवीं राष्ट्रीय हथकरघा दिवस समारोह में राष्ट्रीय पुरस्कार 2021 के लिए चयनित बाग पेंट शिल्पी रसीदा बी सहित अनेक पुरस्कारों और शिल्पियों को सम्मानित किया है। और इसमें आप देखेंगे कि प्रमुख सचिव कुटीर एवं ग्रामीण उद्योग स्मिता भारद्वाज और आयुक्त सह प्रबंधन संचालक हथकरघा करघा संत रविदास मध्य प्रदेश हस्तशिल्प एवं हथकरघा विकास निगम अनुभा श्रीवास्तव ने समारोह में बुनकरों और शिल्पियों को सम्मानित किया है। समारोह में 2021 में राष्ट्रीय पुरस्कार के लिए चयनित बाग प्रिंट शिल्पी रसीदा बी को सम्मानित किया गया है और बाग शिल्प शिल्पकार रसीदा बी का केंद्रीय वस्त्र मंत्रालय ने राष्ट्रीय पुरस्कार के लिए चयन किया है। उन्हें यह पुरस्कार चादर पर बाग पेंट की बारीकी बारीक कारीगरी पर मिलेगा। उन्हें धार जिले के ग्राम बाग में ठप्पा छपाई कला में महारत हासिल है और इससे पूर्व आप देखें 2012 और 2014 में उन्हें राज्य स्तरीय पुरस्कार भी मिले हैं। वे बाग पेंट की दुनिया में मशहूर यूनेस्को पुरस्कार विजेता मास्टर शिल्पकार स्वर्गीय अब्दुल कादर खत्री की पत्नी है। और आप देखें राष्ट्रीय हथकरघा दिवस पर पारंपरिक हथकरघा क्लस्टर चंदेरी में मध्य प्रदेश की स्थापित कला विरासत एवं एवं धरोहर पर की गई नक्काशी की विशिष्ट हेरिटेज डिजाइन को दर्शाते हुए चंदेरी के बुनकरों द्वारा विकसित की गई साड़ियां जिन पर खजुराहो मंदिर एवं सांची स्तूप डिजाइन एवं महे, महेश्वर किले की डिजाइन और सिल्क एवं जरी की धागों से विकसित करने वाले बुनकरों को सम्मानित सम्मानित किया गया है।
और इनमें खजुराहो मंदिर की डिजाइन के लिए कला कलावती कोली, सांची स्तूप की डिजाइन के लिए घनश्याम कोली, महेश्वर किले की डिजाइन के लिए मोहम्मद गुफरान अहमद और महेश्वर किले की ग्रा, ग्राफ डिजाइनिंग के लिए मोहम्मद अब्दुल अमान को अमान को सम्मानित किया गया है। तो नाम जरूर याद रखा करिएगा जिन्हें पुरस्कार दिए जाते हैं। अगली खबर 8 अगस्त 2022 को मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान ने कुशाभाऊ ठाकरे सभागार में स्वास्थ्य विभाग के संपूर्ण कायाकल्प अभियान का शुभारंभ किया है। ये स्वास्थ्य विभाग से जुड़ा हुआ है और अभियान में छियासठ करोड़ रुपए की राशि प्रदेश की स्वास्थ्य संस्थाओं के प्रभारियों के खातों में ट्रांसफर की है। और इस अवसर पर मुख्यमंत्री ने जिला अस्पतालों और अन्य स्वास्थ्य संस्थाओं को कायाकल्प पुरस्कार से सम्मानित किया है और अलग अलग श्रेणियों में पुरस्कार प्रदान किए गए हैं। और मुख्यमंत्री ने जिला अस्पतालों को स्वास्थ्य सेवाओं का श्रेष्ठ संचालन के लिए कायाकल्प अवार्ड प्रदान किए हैं। और इनमें विदिशा जिला अस्पताल को 50 लाख रुपए का प्रथम पुरस्कार, जिला अस्पताल देवास को 20 लाख रुपए का द्वितीय पुरस्कार, जिला अस्पताल सतना को 10 लाख रुपए का तृतीय पुरस्कार दिया है। लोक स्वास्थ्य एवं परिवार कल्याण मंत्री डॉक्टर प्रभुराम चौधरी ने कहा है कि कायाकल्प अभियान की शुरुआत 2015 में की गई थी और पहले पैंसठ स्वास्थ्य संस्थाएं पुरस्कृत हुई थी और 2021-22 में प्रदेश की तीन सौ पंचानवे स्वास्थ्य संस्थाओं को कायाकल्प अवार्ड दिया जा रहा है। और उन्होंने ये भी कहा है कि शासकीय अस्पतालों को अधिक सुविधा संपन्न बनाने के लिए संपूर्ण कायाकल्प अभियान शुरू किया जा रहा है। और इस अवसर पर आप देखेंगे अपर मुख्य सचिव मोहम्मद सुलेमान ने बताया कि संपूर्ण कायाकल्प अभियान के अंतर्गत अधोसंरचना का विकास और भवन रखरखाव, चिकित्सा उपकरण एवं फर्नीचर की उपलब्धता, संस्थाओं में जांच सेवाओं एवं दवाओं की पर्याप्त उपलब्धता, डायलिसिस एवं कैंसर की नई उपचार सेवाओं का विकास, ब्लड बैंक और ब्लड स्टोरेज का सुदृढ़ीकरण, विशेषज्ञों की कमी को दूर करने के लिए टेलीमेडिसिन सेवाओं का विस्तार, रोगियों के लिए हितग्राही मूलक सेवाओं का विकास, स्वास्थ्य सेवाओं में जन भागीदारी की को बढ़ावा देना आदि शामिल किया गया है इसमें। तो ये भी आप लोगों को याद रखना चाहिए। अगली खबर है आपकी 8 अगस्त 2022 को कुशाभाऊ ठाकरे सभागृह में मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान ने Volvo Eicher commercial vehicles limited के एमडी विनोद अग्रवाल ने भेंट भेंट कर प्रदेश में पंद्रह सौ एक हजार पाँच सौ करोड़ रुपए के प्रस्तावित निवेश की जानकारी दी है। और मुख्यमंत्री चौहान को प्रस्तावित परियोजना के पित्ती की पिति सौंपते हुए विनोद अग्रवाल ने कंपनी की वर्तमान इकाइयों के क्षमता विस्तार के लिए तैयार परियोजना प्रस्ताव से अवगत भी कराया है। और Volvo Eicher commercial vehicle limited द्वारा प्रदेश में उन्नीस सौ छियासी में पहली इकाई लगाई गई थी। कब? उन्नीस सौ छियासी में। और वर्तमान में पीथमपुर और बागरौदा में आठ इकाइयां संचालित हैं, जिनमें आप देखिए बत्तीस हजार से अधिक लोगों को प्रत्यक्ष और अप्रत्यक्ष रोजगार प्राप्त हो रहा है। और मध्य प्रदेश में आप देखेंगे 110 ऑटो कंपोनेंट इकाइयों द्वारा कंपनी की सभी यूनिट्स में सामग्री की आपूर्ति की जा रही है और इकाइयों की वर्तमान क्षमता के विस्तार के लिए नवीन उत्पाद निर्माण प्रस्तावित है। और मुख्यमंत्री चौहान ने अपनी कंपनी चौहान ने कंपनी के एमडी के को आश्वस्त करते हुए कहा है कि राज्य शासन द्वारा कंपनी को पूर्ण सहयोग किया जाएगा और निर्धारित नीति के अनुसार सभी आवश्यक सुविधाएं प्रदान की जाएंगी। और उन्होंने ये भी कहा है कि ऐसे उद्योग आज भी की आवश्यकता है और इससे बड़ी संख्या में युवाओं को रोजगार मिलेगा। क्या मिलेगा? रोजगार भी मिलेगा। तो ये भी याद रखिएगा।
आगे चलते हैं हम लोग अगली खबर की तरफ। ये है आप हाल ही में भारत की पहली प्रीमियर इलेक्ट्रिक इंटरसिटी कोच सेवाओं एन यू ई गो ब्रांड ने Bhopal elect, Indore electric intercity bus सेवा मार्ग की अपनी सेवाएं शुरू कर अपना परिचालन शुरू करने की घोषणा की है। यह बस सेवा एक सुरक्षित और हरित सवारी सुनिश्चित करते हुए अंतर शहर यात्रियों के लिए एक सहज बुकिंग अनुभव, बेहतर सवारी गुणवत्ता और केबिन अनुभव प्रदान करेगी। एन यू ई और जीओ सेवाएं भोपाल इंदौर रूट पर तीन सौ उनचास रुपये प्रति सीट के विशेष उद्घाटन प्रस्ताव पर उपलब्ध रहेगी। कंपनी की ओर से कहा गया कि एन यू ई गो कोचों को इनोवेटिव टेक्नोलॉजी से लैस किया गया है। यह भोपाल इंदौर के बीच घंटे के आधार पर चलने वाले कोचों के साथ अंतर शहर यात्रियों के लिए एंड टू एंड सुविधा प्रदान करती है। भोपाल में coach route I S B T Bhopal railway station Lalghati Sehore से होकर गुजरेगा, जबकि इंदौर में यह star square, Radisson square, Vijaynagar और सरवटे बस स्टैंड से होकर गुजरेगा। एक ग्राहक केंद्रित brand N U E go coach यांत्रिक और विद्युत निरीक्षण सहित 25 कठोर सुरक्षा जांच से गुजरते हैं और हर ट्रिप से पहले कोचों को सैनिटाइज किया जाता है और कोच, कोच पायलटों का ब्रीथ एनालाइजर टेस्ट किया जाता है। क्या किया जाता है? टेस्ट किया जाता है। ये भी आपको देखने को मिलेगा। और N U E go services live coach testing, drop point, geo location monitor in coach, CCTV surveillance प्रदान करती है। और ये इलेक्ट्रिक कोच ट्रैफिक की स्थिति में एयर कंडीशनर से सिंगल चार्ज पर 250 किलोमीटर चल सकते हैं। इन कोचों से ने सेवाओं के शुरू होने से पहले कि दो महीने में म, पहले के महीने में 2 लाख किलोमीटर का रोड ट्रायल पूरा किया है। एन यू ई गो अपनी विश्वस्तरीय इलेक्ट्रिक कोच सेवाओं के साथ यात्रा का संपूर्ण अनुभव प्रदान करेगा और जल्दी इस सेवा का विस्तार देश के अन्य शहरों में भी किया जाएगा। और ग्रीन सेल मोबिलिटी के निदेशक सतीश मंधाना ने कहा है कि एन यू ई गो का उद्देश्य अंतर शहर मार्गों पर जीरो टेल पाइप उत्सर्जन के साथ टिकाऊ सार्वजनिक परिवहन के उपयोग को बढ़ावा देना है। और टेल पाइप के उत्सर्जन मानक एक आंतरिक दहन इंजन से निकलने वाले निकास गैसों में अनुमत प्रदूषकों की अधिकतम मात्रा को निर्दिष्ट करते हैं। चलिए, इस तरह की पहल भी अच्छी की जाती है। अगली खबर है, आप देखेंगे 10 अगस्त 2022 को मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान की अध्यक्षता में हुई मंत्रिपरिषद की बैठक में मध्य प्रदेश महिला वित्त एवं विकास निगम का सुदृढ़ीकरण करते हुए स्थापना व्यय के लिए पृथक अलग बजट लाइन प्रावधानित करने निगम में मुख्यमंत्री नारी सम्मान कोष का गठन, उसके अंतर्गत मुख्यमंत्री उद्यम शक्ति योजना का अनुमोदन किया गया है। और मुख्यमंत्री उद्यम शक्ति योजना में राज्य ग्रामीण आजीविका मिशन और राष्ट्रीय शहरी आजीविका मिशन, मुख्यमंत्री उद्यम क्रांति योजना, मुख्यमंत्री महिला सशक्तिकरण योजना की लाभान्वित महिला हितग्राहियों के बैंकों से स्वीकृत प्रकरणों पर दो दो परसेंट ब्याज अनुदान दिया जाएगा। और मंत्रिपरिषद ने उपयुक्त परियोजनाओं से वित्त पोषित महिला उद्यमियों के उत्पाद के विपणन व्यवस्था और बैकवर्ड फॉरवर्ड लिंकेज स्थापित करने के लिए एस आर एल एम और एन यू एल एम में परियोजना प्रबंधन इकाई और निगम में परियोजना प्रकोष्ठ स्थापित करने का अनुमोदन किया है। और निगम द्वारा गठित तेजस्विनी समूहों को आजीविका मिशन फोल्ड में लाने के लिए तेजस्विनी कार्यक्रम में उपलब्ध राशि में से 10 करोड़ रुपए ग्रामीण आजीविका मिशन के को देने का अनुमोदन किया गया है। और मंत्रिपरिषद ने मुख्यमंत्री बाल आशीर्वाद आशीर्वाद योजना लागू करने का निर्णय लिया है। इस योजना में बाल देखरेख संस्थाओं को छोड़ने वाले 18 वर्ष से अधिक आयु के केयर लीवर्स, आफ्टर केयर और संबंधी संबंधियों अथवा संरक्षकों के साथ जीवन यापन करने वाले 18 वर्ष तक की आयु के अनाथ बच्चों को आर्थिक सहायता स्पॉन्सरशिप दी जाएगी। और इस योजना में केयर लीवर्स को इंटर्नशिप के समय पाँच हजार रुपये प्रति माह अधिकतम एक वर्ष के लिए और व्यावसायिक प्रशिक्षण प्राप्त करने पर पाँच हजार रुपये प्रति माह अधिकतम दो वर्ष के लिए दिए जाएंगे। साथ ही नीट, जेई या क्लेट किसी पाठ्यक्रम में प्रवेश करने वाले केयर लीवर्स को आजीविका वैन के लिए पाँच हजार रुपये प्रति माह दिए जाएंगे। और ऑफ आफ्टर केयर में शिक्षा अथवा इंटर्नशिप अथवा व्यवसायिक प्रशिक्षण के लिए समस्त आर्थिक सहायता निर्धारित समयावधि या 24 की आयु जो भी पहले हो, हो तक दी जाएगी। और स्पॉन्सरशिप में बात पात्र बच्चों के वैध संरक्षक के संयुक्त खाते में न्यूनतम एक वर्ष और अधिकतम 18 वर्ष तक 2000 रुपये की आर्थिक सहायता और आयुष्मान योजना में चिकित्सा सहायता दी जाएगी। इस तरह आर्थिक और शैक्षणिक सहयोग देकर अनाथ बच्चों को समाज में पुनर्स्थापित किए जाने का प्रयास किया जाएगा। और मंत्रिपरिषद ने आप देखिए किसानों को शून्य प्रतिशत ब्याज दर पर अल्पावधि फसल ऋण दिए जाने की योजना को वर्ष 2022-23 में निरंतर रखने का निर्णय लिया है। यह ऋण किसानों को सहकारी बैंकों, प्राथमिक कृषि साख सहकारी समितियों ने दिया जाता है। योजना में 2022-23 के लिए बेस रेट 10% रहेगा और खरीफ 2022 के लिए सीजन देय तिथि 28 मार्च 2023 और रबी के लिए 2022-23 सीजन के लिए देय तिथि 15 जून 2023 रहेगी। और निर्धारित बेस रेट 10% के अधीन खरीफ और रबी सीजन में अल्पावधि फसल ऋण लेने वाले सभी किसानों के लिए 3% सामान्य ब्याज अनुदान और निर्धारित देय तिथि तक ऋण की अदायगी करने वाले किसानों को 4% अतिरिक्त ब्याज अनुदान प्रोत्साहन स्वरूप राज्य शासन द्वारा दिया जाएगा। और यह योजना 2012-13 से लागू है और इसमें 3 लाख रुपए तक के अल्पावधि फसल ऋण पर राज्य शासन ब्याज अनुदान उपलब्ध कराता है किसानों के लिए एक तरह से। अगली खबर है आपकी 11 अगस्त 2022 को मध्य प्रदेश के वन मंत्री डॉक्टर कुंवर विजय शाह ने बताया कि एक जिला एक उत्पाद योजना में बांस उत्पादन के लिए चयनित 3 जिलों, इनमें कौन-कौन से शामिल हैं?
एक आप देंगे देवास शामिल है, हरदा शामिल है और रीवा ने में पिछले वर्ष 623 हेक्टेयर क्षेत्र में बांस का रोपण कराया जा चुका है। और वन मंत्री ने बताया कि तीनों जिलों में कृषि क्षेत्र में दो सौ छियासी, दो सौ तिरसठ हेक्टेयर क्षेत्र और मनरेगा योजना में 360 हेक्टेयर कृषि क्षेत्र में बांस रोपण का कार्य शामिल है। और इस वित्त वर्ष के लिए इन तीनों जिलों में 1100 हेक्टेयर कृषि क्षेत्र, वन क्षेत्र में मनरेगा योजना से 250 हेक्टेयर क्षेत्र और वन विभाग की योजनाओं में 750 हेक्टेयर क्षेत्र में बांस रोपण का लक्ष्य दिया गया है। और मंत्री ने कहा है कि एक जिला एक उत्पाद योजना में प्रदेश के छह जिले वुडन क्लस्टर में चयनित किए गए हैं। इसमें बैतूल जिले में सागौन, अलीराजपुर, उमरिया जिले में महुआ और देवास और हरदा और रीवा जिले में बांस उत्पादन के लिए शामिल किए गए हैं। और बांस के लिए चयनित इन तीन जिलों के लिए पांच वर्षीय रोड मैप तैयार कर उपलब्ध बांस संसाधनों के मुताबिक लक्ष्य निर्धारित किए गए हैं। और बैतूल जिले का सागौन उत्पादन के लिए चयनित किया गया है। जिले में वुडन क्लस्टर के लिए भूमि चयन प्रक्रिया में है और वुडन क्लस्टर के लिए इकहत्तर निवेश कलाओं द्वारा तकरीबन सत्तासी करोड़ रुपए निवेश कर इकाइयां चयनित की जाएंगी और इन इकाइयों से आप देखें 1600 व्यक्तियों को प्रत्यक्ष रोजगार मिलेगा। क्या मिलेगा? रोजगार मिलेगा। और इसी तरह अलीराजपुर उमरिया जिले में महुआ उत्पाद के लिए हितग्राहियों का चयन प्रक्रिया में है और इन दोनों जिलों में वनोपज के उत्पादन के लिए बाह्य स्थलीय वृक्षारोपण कराया जाएगा। तो ये भी आप लोग याद रखिएगा। अगली खबर है, आप देखेंगे 11 अगस्त 2022 को मध्य प्रदेश के आयुष विभाग द्वारा बनाया गया अभी तक का शासकीय होम्योपैथी चिकित्सा महाविद्यालय एवं अस्पताल द्वारा सिकल सेल एनीमिया की पहचान के लिए घर घर जाकर स्क्रीनिंग टेस्ट किया गया है और जिसमें करीब तेईस हजार से अधिक जनजातीय व्यक्तियों का परीक्षण किया गया है और जनजातीय क्षेत्रों में देखने को मिलेगा ये रोग। परीक्षण के बाद 2138 जनजातीय व्यक्ति सिकल सेल रोग से पॉजिटिव पाए गए हैं और इन रोगियों को दोबारा परीक्षण कराए जाने पर सोलह सौ छप्पन व्यक्तियों में बीमारी की पुष्टि हुई है और प्रभावित व्यक्तियों को रिसर्च टीम द्वारा होम्योपैथी दवाएं दी गई हैं और नियमित दवा देने के बाद प्रभावित व्यक्तियों का फायदा मिला है। और इस बीमारी बीमारी में प्रभावित व्यक्तियों में रक्त की कमी, दर्द की समस्या बनी रहती है और दवा लेने से रोगियों को इससे छुटकारा मिलता है और इन रोगियों को समय समय पर खून चढ़ाने चढ़ाए जाने की आवश्यकता होती थी और इससे भी उन्हें छुटकारा मिला है और इसके साथ ही इनकी रोग प्रतिरोधक क्षमता भी बढ़ी है। और याद रखिए, सरकारी सरकारी homeopathy medical college and hospital को तीन वर्ष पूर्व भारत सरकार की ओर से तीन दशमलव पचहत्तर करोड़ रुपए का एक खास प्रोजेक्ट मिला था और जिसके तहत मध्य प्रदेश के जनजातियों में इस बीमारी से ग्रसित लोगों की पहचान कर उनका इलाज किया जा रहा है। और भारत सरकार ने जनजातीय विभाग द्वारा मध्य प्रदेश की आयुष विभाग के सहयोग से प्रदेश के चार जिलों डिंडौरी, मंडला, छिंदवाड़ा, शहडोल में रहने वाली विशेष पिछड़ी जाति जनजाति बैगा और भारिया में सिकल सेल के उपचार के लिए विशेष परियोजना चलाई जा रही है बैगा और भारिया में। और इस परियोजना में जिन रोगियों को होम्योपैथी की दवाएं दी जा रही हैं, रिसर्च टीम उनकी वर्तमान जीवन शैली का नियमित अध्ययन भी किया जा रहा है। और होम्योपैथी चिकित्सा महाविद्यालय की इस प्रोजेक्ट में विश्व स्वास्थ्य संगठन एम्स, आईसीएमआर और भारतीय विज्ञान संस्थान और मौलाना आजाद राष्ट्रीय प्रौद्योगिकी संस्थान भोपाल की रिसर्च कार्य में मदद ले रही है। और डब्ल्यू एच ओ की अगर हम लोग बात करें ना, विश्व स्वास्थ्य संगठन की, आपको हमेशा बताता हूं कि इस तरह के संगठनों के बारे में जरूर याद रखा करिएगा, इससे डायरेक्ट आपकी परीक्षा में क्वेश्चंस पूछ लेता है। तो 7 अप्रैल 1948 में इसकी स्थापना हुई थी। जेनेवा स्विट्जरलैंड में इसका हेडक्वार्टर देखने को मिलेगा। 7 अप्रैल को आप लोग वर्ल्ड हेल्थ दिवस भी मनाते हैं। सिकल सेल एनीमिया एक ऐसी अनुवांशिक बीमारी है जिसमें खून की कोशिकाओं का आकार गोल की बजाय चांद या हाशिए की आकार का हो जाता है और शरीर में रक्त व ऑक्सीजन की कमी होने लगती है। यह बीमारी आमतौर पर जनजातियों में होती है और इसका इलाज एलोपैथी में नहीं है, लेकिन होम्योपैथी में ऐसी दवाएं हैं जिनकी जिनसे शरीर में नया खून बनने लगता है। और याद रहे, मध्य प्रदेश में 3 विशेष पिछड़ी जन जनजाति यथा भारिया, बैगा और सहरिया निवासरत है। राज्य शासन द्वारा ग्यारह विशेष पिछड़ी जनजाति विकास अधिक अभिकरणों का गठन किया गया, जो मंडला, बीहर, बालाघाट, डिंडोरी, पुष्पराजगढ़, अनूपपुर, शहडोल, उमरिया, ग्वालियर, दतिया जिला सहित, श्योपुर, भिंड, मुरैना जिला सहित, शिवपुरी, गुना, अशोकनगर जिला सहित और तामिया छिंदवाड़ा में स्थित है। और इन अभिकरणों में चिन्हांकित किए गए तेईस सौ चौदह गाँव में विशेष पिछड़ी जनजाति के पाँच दशमलव इक्यावन लाख व्यक्ति निवास करते हैं या इन गाँव में। ठीक है, अगली खबर की तरफ चलते हैं। ये 12 अगस्त 2022 को केंद्रीय गृह मंत्रालय द्वारा जारी प्रतिष्ठित केंद्रीय गृह मंत्री पदक 2022 के लिए चुने गए एक सौ इक्यावन पुलिसकर्मियों की सूची में मध्य प्रदेश के 10 पुलिसकर्मी भी शामिल हैं इसमें। और याद रहे, केंद्रीय गृह मंत्री पदक 2022 के लिए घोषित एक सौ इक्यावन पुलिसकर्मी की सूची में 28 महिलाएं पुलिसकर्मी भी हैं। कितनी? 28। और मध्य प्रदेश से कितने पुलिसकर्मी शामिल हैं? 10 पुलिसकर्मी। टोटल कितने हैं? एक सौ इक्यावन। इस सूची में सीबीआई के 15, एनआईए के 5, महाराष्ट्र पुलिस के 11, मध्य प्रदेश और उत्तर प्रदेश पुलिस के 10-10 और केरल, राजस्थान, पश्चिम बंगाल पुलिस के 8-8 कर्मी और शेष अन्य राज्यों से हैं। इस प्रतिष्ठित पदक से सम्मानित होने वाले पुलिसकर्मी मध्य प्रदेश पुलिस के अधीक्षक Lokesh Kumar Sinha, officiating inspector Awadhesh Singh Tomar, inspector Ravindra Kumar Chauriya, inspector Amrit Kumar Tigga, inspector Rakturam Maravi, महिला इंस्पेक्टर शशि विश्वकर्मा, इंस्पेक्टर संतोष कुमार पंद्रे, सब इंस्पेक्टर उमाशंकर मोक्ती, महिला सब इंस्पेक्टर सोनम रघुवंशी और सब इंस्पेक्टर सपना राठौर इसमें शामिल हैं। और याद रहे, अपराध की जांच में उच्च पेशेवर मानकों को बढ़ावा देने और जांच अधिकारियों द्वारा जांच में इस तरह की उत्कृष्टता को मान्यता देने के उद्देश्य से केंद्रीय गृह मंत्रालय द्वारा 2018 में इस पदक की स्थापना की गई थी। और इसके तहत किसी भी अपराध की जांच में उच्च मानकों को स्थापित करके पेशेवर रवैये को अपनाने, ईमानदारी, कर्तव्य निष्ठा व काम से असाधारण साहस का परिचय देने वाले पुलिसकर्मियों को यह मेडल दिया जाता है। और 2018 में तत्कालीन केंद्रीय गृह मंत्री राजनाथ सिंह ने पुलिसकर्मियों को प्रोत्साहित प्रोत्साहित करने के लिए 5 पुलिस पदक शुरू किए थे। और इसमें विशेष संचालक पदक, पुलिस आंतरिक सुरक्षा सेवा पदक, असाधारण कुशलता पदक, उत्कृष्ट एवं अति उत्कृष्ट सेवा पदक और जांच में उत्कृष्टता पदक शामिल है इसमें। तो इस तरह के पुरस्कार जो दिए जाते हैं इन्हें जरूर याद रखा करिएगा। अगला है तेरी अगली खबर कब की है? 13 अगस्त 2022 को केंद्रीय वन पर्यावरण जलवायु परिवर्तन मंत्रालय द्वारा 5 राज्यों के 11 जल स्थलों को रामसर साइट का दर्जा दिया गया है, जिसमें मध्य प्रदेश के इंदौर जिले की यशवंत सागर भी शामिल है इसमें।
और इसके साथ ही मध्य प्रदेश में अब चार रामसर साइट हो गई हैं। तीन अगस्त 2022 को इंदौर जिले के सिरपुर तालाब को और 26 जुलाई 2022 को शिवपुरी जिले के माधव राष्ट्रीय उद्यान में स्थित सांग सागर झील को रामसर साइट का दर्जा मिला था। और जबकि भोपाल की बड़ी झील बड़ा तालाब भोजताल पहले से ही रामसर साइट घोषित है। केंद्रीय वन पर्यावरण और जलवायु परिवर्तन मंत्रालय द्वारा नामित ग्यारह नए रामसर साइट्स में तमिलनाडु की चार, उड़ीसा की तीन, जम्मू कश्मीर की दो और मध्य प्रदेश महाराष्ट्र की एक एक शामिल है। इनको मिलाकर भारत में अंतर्राष्ट्रीय महत्व की रामसर साइट्स की संख्या पचहत्तर हो गई। ये आर्द्रभूमि स्थल देश में आप देखें तेरह लाख छब्बीस हजार छह सौ अठहत्तर हेक्टेयर क्षेत्र में फैली है। और याद रहे उन्नीस सौ इकहत्तर में ईरान के रामसर में रामसंधि रामसर संधि पर पत्र पर हस्ताक्षर की अनुबंध करने वाले पक्षों में से भारत भी है। और भारत ने एक फरवरी उन्नीस सौ बयासी को इस पर हस्ताक्षर किए थे। और विश्व में हो रहे जलवायु असंतुलन असंतुलन परिवर्तन के दौर में रामसर साइट की भूमिका विश्व के पर्यावरण सुधार में अति महत्वपूर्ण है। और उन्नीस सौ बयासी में से आप देखेंगे 2013 के दौरान रामसर स्थलों की सूची में कुल छियालीस स्थलों को जोड़ा गया है। हालांकि इस दौरान आप देखें 2014 से 2022 तक देश में रामसर स्थलों की सूची में उनचास नई आर्द्रभूमियां जोड़ी जा चुकी हैं। और इस वर्ष आप देखें 2022 के दौरान ही कुल 28 स्थलों को रामसर स्थल घोषित किया गया है। और रामसर प्रमाण पत्र में अंकित स्थल की तिथि के आधार पर इस वर्ष 2022 के लिए 19 स्थलों और पिछले वर्ष 2021 के लिए 14 स्थल हैं। और तमिलनाडु में अधिकतम राम स्थलों की संख्या 14 है। इसके पश्चात उत्तर प्रदेश में 10 आपको देखने को मिलेगा। तमिलनाडु में 14 है, ये आप लोग याद रखिए। मध्य प्रदेश में 4 है, ठीक है। अगली खबर है आप देखेंगे ये 13 अगस्त 2022 को मध्य प्रदेश के मुख्यमंत्री साहब ने 10 साल की दो बेटियां देवयानी और शिवरंजनी के साथ पौध पौधरोपण करके उनके द्वारा लिखी गई पुस्तक सरस्वती राजामणि एक भूली बिसरी जासूस का विमोचन किया है। इस किताब को याद रखिए, नाम याद रखिएगा। आजादी के अमृत महोत्सव में देवयानी और शिवरंजनी अपनी पुस्तक के जरिए भारत की सबसे कम उम्र की महिला जासूस सरस्वती राजामणि से परिचित करा रही हैं। देवयानी और देवयानी और शिवरंजनी जुड़वा बहनें हैं। इन्होंने महज 10 साल की उम्र में आजाद हिंद फौज की जासूस सरस्वती राजामणि पर सचित्र पुस्तक लिखी है। देवयानी और शिवरंजनी का कहना है कि इस वक्त जब देश आज़ादी का अमृत महोत्सव मना रहा है, हम उन लोगों को भी याद करना चाहिए जिनके बारे में ज़्यादा लिखा पढ़ा नहीं गया है, जो हमारे गुमनाम नायक नायिका है, स्वतंत्रता दिलाने में जिनका महत्वपूर्ण योगदान है, लेकिन हम उनकी जानकारी नहीं है। और याद रहे साल 2021 में इन बच्चियों की पहली पुस्तक सूर्य नमस्कार प्रकाशित हो चुकी है, जैसे देश के पूर्व राष्ट्रपति रामनाथ कोविंद और प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने सराहा था। और सरस्वती राम मणि आजाद हिंद फौज की जासूस और बेहद कम उम्र की गुमनाम क्रांतिकारी थी और उन्होंने नेताजी सुभाष चंद्र बोस को बहुत प्रभावित किया था। सरस्वती राजामणि का जन्म बर्मा के एक संपन्न और देशभक्ति परिवार में हुआ था। वे जब 16 साल की थी तब नेताजी सुभाष चंद्र बोस के भाषण में से इतनी प्रभावित हुई कि अपने सारे गहने आजाद हिंद फौज को दान कर दिए थे।
जो आज़ादी देख रहे हैं ना, इतने आसानी से नहीं मिली है। राजामणि का हौसला और जज्बा देखकर नेताजी ने उन्हें फौज का हिस्सा बना दिया था और राजामणि ने अपनी दोस्त दुर्गा के साथ मिलकर ब्रिटिश कैंप की जासूसी की और कई महत्वपूर्ण जानकारियां आज़ाद हिंद फौज को दी थी। और इस दौरान कई अवसरों पर उन्होंने अपनी वीरता का परिचय दिया, लेकिन वह अपने ही देश में सम्मान नहीं आ सकी। देवयानी और शिवरंजनी कहती हैं कि एक युवा भारतीय को सरस्वती राजामणि का जीवन देशभक्ति, समर्पण, बहादुरी, वफादारी और बिना किसी डर के सब अपने सपनों को साकार करने की प्रेरणा देता है। तो इस तरह के बहुत गुमनाम हैं आप देखेंगे, जिनके बारे में आप लोग जानते ही नहीं हैं, हम लोग जानते ही नहीं हैं। 16 अगस्त 2022 को मध्य प्रदेश खादी एवं ग्राम ग्रामोद्योग बोर्ड और एवं माटी कला बोर्ड के संयुक्त तत्वाधान में गोहर महल में चरखा चाक उत्सव का शुभारंभ मध्य प्रदेश खादी एवं ग्रामोद्योग बोर्ड के अध्यक्ष जितेंद्र लिटोरिया ने किया है। यह उत्सव 28 अगस्त तक चलेगा। और अध्यक्ष जितेंद्र ने कहा है कि माटी कला बोर्ड के माध्यम से परंपरागत माटी शिल्प को प्रोत्साहित करने का निर्णय किया जा रहा है और माटी शिल्प सामाजिक व्यवस्था के अभिन्न अंग है और इनकी शिल्प कला को संगठित रूप से कमजोर संगठित रूप से बाजार मुहैया कराने का कार्य बोर्ड द्वारा इस उत्सव के माध्यम से किया जा रहा है। और इसके साथ ही हथकरघा बुनकरों द्वारा परंपरागत चरखा के माध्यम से उत्पादित सूत के बने कपड़ों को भी प्रोत्साहित किया जा रहा है। और याद रहे, गोहर महल मध्य प्रदेश के भोपाल शहर के बड़े तालाब के किनारे बी वीआईपी रोड पर शौकत महल के पास देखने को मिलेगा। इस तीन मंजिले भवन का निर्माण भोपाल राज्य की तत्कालीन शासिका नवाब कुदसिया बेगम ने 1820 में कराया था और यह वास्तुकला का खूबसूरत नमूना है। कुदसिया बेगम का नाम गोहर भी था, इसलिए इस महल को गोहर महल के नाम से जानते हैं। यह महल भोपाल रियासत का पहला महल है। इस महल की खासियत यह है कि इसकी सजावट भारतीय और इस्लामिक वास्तुकला को मिलाकर की गई है। यह महल हिंदू और मुगल कला का अद्भुत संगम भी है। क्या है? अद्भुत संगम भी है। अगली खबर है, आप देखेंगे 16 अगस्त 2022 को मध्य प्रदेश के लोक स्वास्थ्य एवं परिवार कल्याण मंत्री डॉक्टर राम डॉक्टर प्रभुराम चौधरी ने भोपाल की कमला नेहरू कन्या स्कूल सभागार में डीपीटी टीडी के टीकाकरण अभियान के राज्य स्तरीय कार्यक्रम का शुभारंभ किया। इसके साथ ही उन्होंने अभियान पर केंद्रित पोस्टर का विमोचन भी किया है। और डीपीटी, टिटनेस और डिप्थीरिया जैसी जानलेवा बीमारियों से बचाने के लिए यह टीकाकरण अभियान 31 अगस्त तक चलेगा। स्वास्थ्य मंत्री डॉक्टर प्रभुराम चौधरी ने कहा है कि प्रदेश के मध्य प्रदेश डिप्थीरिया उन्मूलन में अग्रणी राज्यों में से एक है और डीपीटी और टीडी के टीके चौंतीस छत्तीस लाख किशोर किशोरियों को लगाए जाएंगे और टीका 5 से 6 वर्ष और 10 वर्ष और 16 वर्ष के बच्चों को लगाया जाना है। स्कूल और आंगनबाड़ी केंद्रों में निःशुल्क टीके टीके लगाए जाएंगे। और स्वास्थ्य मंत्री ने जनप्रतिनिधियों, शिक्षकों, पालकों से अभियान में शत प्रतिशत बच्चों का टीकाकरण करवाने में सहयोग करने की अपील की है। और डीपीटी में संयोजित टीकों को एक एक श्रेणी को संदर्भित करता है जो मनुष्यों को होने वाले 3 संक्रामक रोगों डिप्थीरिया, पर्टुसिस, खाली खांसी और टिटनेस से बचाव के लिए दिए जाते हैं।
और डी का मतलब है डिप्थी-, डिप्थीरिया और टी का मतलब टिटनेस और पी का मतलब है पर्टुसिस। और ये तीनों बैक्टीरिया से होने वाली गंभीर बीमारियां हैं। डिप्थीरिया और पर्टुसिस एक व्यक्ति से दूसरे व्यक्ति में फैलती है, जबकि टिटनेस कट और घाव के माध्यम से शरीर में प्रवेश करती है। टीडी टीका टिटनेस और डिप्थीरिया से बचाव के लिए दिया जाता है। यह केवल 7 वर्ष उससे अधिक उम्र के बच्चों, किशोरों, वयस्कों के लिए दिया जाता है। टीडी आमतौर पर हर 10 साल में बूस्टर खुराक के रूप में दिया जाता है या गंभीर या गंदे घाव या जलने की स्थिति में 5 साल बाद दिया जाता है। और याद रहे, डिप्थीरिया एक गंभीर बैक्टीरियल संक्रमण होता है जो नाक और गले की श्लेष्मा झिल्ली को प्रभावित करता है। यह एक छाले के रूप में दिखाई देता है और गले में सूजन आना, गले में दर्द होना, कुछ खाने पीने में दर्द होना इसके लक्षण है। इस संक्रमण से बचने के लिए टीका बहुत जरूरी होता है। और टिटनेस आमतौर पूरे शरीर में मांसपेशियों के दर्द, नाक कसने का कारण बनते हैं। टिटनेस के कारण जबड़ा बंद हो सकता है, जिससे परिणाम स्वरूप पीड़ित अपना मुंह नहीं खोल सकता है और न ही निगल सकता है। पर्टुसिस काली खांसी गंभीर खांसी का गंभीर खांसी का कारण बनता है। इससे शिशुओं के लिए खाना पीना और सांस लेना भी मुश्किल हो जाता है। पर्टुसिस से निमोनिया, आक्षेप, मस्तिष्क क्षति और मृत्यु भी हो सकती है। तो इसे इन्हें भी याद रखिएगा आप लोग। अगली खबर है आपकी 21 अगस्त 2022 को मध्य प्रदेश पर्यटन मध्य प्रदेश पर्यटन के G I F L I F drive in music festival को प्रतिष्ठित W O W award Asia 2022 के गोल्ड अवार्ड से सम्मानित किया गया है। एक गिफ्ट लिफ भी कह सकते हैं आप लोग इसे। और गिफ्ट लिफ drive in music festival को best covid safety event of the year श्रेणी में अवार्ड दिया गया है। यह award Jio World Convention Centre Mumbai में डब्ल्यू ओ डब्ल्यू अवार्ड एशिया 2022 के 13वें संस्करण समारोह में प्रदान किया गया है। और प्रमुख सचिव पर्यटन और संस्कृति एवं प्रबंध संचालक मध्य प्रदेश टूरिज्म बोर्ड शिव शेखर शुक्ला ने कहा कि मध्य प्रदेश पर्यटन का यह नवाचार अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर सराहा गया है और यह अवार्ड हमें दर्शकों और पर्यटकों के लिए और अधिक नवाचार करने के लिए प्रेरित करेगा। और आपको बताऊं है ना कि जो हमारा पर्यटन क्षेत्र है अर्थव्यवस्था में एक बड़ा योगदान भी देता है। प्रमुख सचिव ने यह भी कहा है कि कोविड नाइन्टीन के समय यह भारत का पहला ड्राइव इन म्यूजिक फेस्टिवल था, जिसमें कोविड नाइन्टीन के सभी मापदंडों मानदंडों सोशल डिस्टेंसिंग का पालन किया गया। और MP tourism Mansarovar global university और ब्राइट बॉल्स मीडिया द्वारा इसका आयोजन किया जाता है। Out of the box things रखते हुए गिफ्ट लिफ्ट संस्था के सहयोग से यह फेस्टिवल आयोजित किया गया। कॉमेडी और music fest the great Indian film and literature festival 26 और 27 मार्च 2022 को MPT DDX drive in cinema में हुआ था। और देश के प्रसिद्ध कलाकार और म्यूजिक बैंड बॉम्बे बंदूक बल्ली मारन चार हजारी और अग्नि ने फेस्टिवल में अपनी प्रस्तुतियां दी थी। और याद रहे डब्ल्यू डब्ल्यू माफ करिए, W O W award experimental marketing M I C E live international entertainment और वेडिंग इंडस्ट्री में एशिया का सबसे बड़ा बिजनेस और रिकॉग्निशन प्लेटफॉर्म है। चलिए, तो इस तरह के पुरस्कारों के बारे में भी याद रखा करिएगा। अगली खबर है 22 अगस्त 2022 को विज्ञान एवं प्रौद्योगिकी मंत्री ओम प्रकाश सकलेचा ने मध्य प्रदेश के विज्ञान एवं प्रौद्योगिकी परिषद के प्रोफेसर जगदीश चंद जगदीश चंद बसु सभागार में दीप प्रज्वलित कर बारहवें national science film festival of India का शुभारंभ किया है, बारहवें नंबर की। और मैपकास्ट द्वारा आयोजित इस फिल्म फेस्टिवल में इकहत्तर फिल्मों का प्रदर्शन किया जाएगा और यह फिल्म फेस्टिवल 26 अगस्त तक चलेगा। उद्घाटन सत्र को छोड़कर अन्य दिनों में फिल्म का प्रदर्शन रविंद्र भवन में हो, होगा। और मंत्री ने फेस्टिवल का उद्घाटन करने के बाद घोषणा करते हुए कहा कि भारत को आत्मनिर्भर और विश्वगुरु बनाने और विज्ञान को जन जन तक ले जाने के लिए आगामी एक वर्ष में विज्ञान फिल्मों का प्रदर्शन मध्य प्रदेश के संभागीय मुख्यालयों में उत्सव के रूप में किया जाएगा। और विज्ञान फिल्मोत्सव का शुभारंभ महान भारतीय वैज्ञानिक पीसी रे पर केंद्रित डॉक्यूमेंट्री के प्रदर्शन के साथ हुआ है। विज्ञान भारती और संस्कृति मंत्रालय द्वारा बनाई गई फिल्म आधुनिक रसायन शास्त्र के पितृ पुरुष प्रफुल्ल चंद्र रे स्वाधीनता के पहले शिक्षा जगत, रोजगार, गरीबी उन्मूलन और भारत में रासायनिक उद्योग के विकास में असाधारण योगदान पर केंद्रित थी। ओशन महासागर पर प्रदर्शित दूसरी डॉक्यूमेंट्री में महासागरों की अद्भुत जैव विविधता पर मंडराते खतरे और खतरों से बचाने पर जोर दिया गया है। और समारोह के दौरान होने वाले विभिन्न स्पर्धाओं के लिए करीब 16 लाख रुपए कीमत के पुरस्कार विभिन्न श्रेणियों में वितरित किए जाएंगे। और याद रहे, राष्ट्रीय विज्ञान फिल्म महोत्सव में निम्नांकित प्रतिस्पर्धी श्रेणियों में डॉक्यूमेंट्री फिल्में, शॉर्ट फिल्में, एनिमेशन फिल्में, डॉक्यू ड्रामा, साइंस फैक्शन आमंत्रित किए जाते हैं। और लगभग 16 लाख रुपए के नगद पुरस्कार इंटरफेस, फ्यूजन श्रेणी, स्वतंत्र फिल्म निर्माताओं, आउट ऑफ बॉक्स श्रेणी, कॉलेज विद्यार्थी, इंद्रधनुष श्रेणी, स्कूल विद्यार्थी आदि में भारत सरकार की ओर से दिए जाते हैं ये पुरस्कार। अच्छी बात है, गलत बात कब है। अगली खबर 23 अगस्त 2022 को मध्य प्रदेश के उच्च शिक्षा मंत्री डॉक्टर मोहन यादव ने बताया कि प्रदेश के सभी 528 शासकीय महाविद्यालय और 16 शासकीय विश्वविद्यालय भारत सरकार के एनआईसी के ई ग्रंथालय सॉफ्टवेयर से सीधे जुड़ेंगे। और उच्च शिक्षा मंत्री की उपस्थिति में मंत्रालय में एनआईसी और उच्च शिक्षा विभाग के अधिकारियों ने इस संबंध में एमओयू पर हस्ताक्षर किए। उच्च शिक्षा मंत्री ने कहा कि ई ग्रंथालय सॉफ्टवेयर से उच्च शिक्षा में अध्ययनरत प्रदेश के 16 लाख विद्यार्थियों को लाभ मिलेगा और इस सॉफ्टवेयर से विद्यार्थियों को दुर्लभ पुस्तकें भी डिजिटल फॉर्मेट में पढ़ने के लिए उपलब्ध हो सकेंगी और इससे अकादमिक गुणवत्ता में सुधार होगा। और याद रहे, वर्तमान में देश के अट्ठाईस हजार शिक्षा संस्थान ई ग्रंथालय सॉफ्टवेयर से जुड़े हैं। यह मोबाइल पर भी उपलब्ध है। विद्यार्थी ऑनलाइन पंजीयन कर इस सुविधा का लाभ ले सकते हैं और महाविद्यालय और विश्वविद्यालय के पुस्तकालयों में उपलब्ध संसाधनों को इस पर अपलोड किया जा सकता है और जिससे अन्य महाविद्यालय, विश्वविद्यालय उनका लाभ ले सकें। एनआईसी के अधिकारियों ने बताया कि सॉफ्टवेयर के उपयोग को लेकर महाविद्यालय की लाइब्रेरी में पदस्थ स्टाफ और प्राध्यापकों को प्रशिक्षण भी दिया जाएगा इसमें। अच्छी बात है। चलिए अगली खबर की तरफ चलते हैं।
ये आप देखें 24 अगस्त 2022 को मुख्यमंत्री ने शिवराज सिंह चौहान ने कहा है कि गांधी मेडिकल कॉलेज भोपाल में 2022-23 के सत्र में एमबीबीएस प्रथम वर्ष की पढ़ाई हिंदी माध्यम से आरंभ की जा रही है। अब डॉक्टरी की पढ़ाई हिंदी में होना है ना, तो उसी की बात हो रही है। मुख्यमंत्री ने एक समाचार पत्र समूह द्वारा नई दिल्ली में आयोजित एजुकेशन समिट 2022 में निवास कार्यालय से वर्चुअली सम्मेलन हो सम्मिलित होकर ये जानकारी दी है, यानी कि वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के जरिए। मुख्यमंत्री ने कहा है कि जुलाई 2022 से प्रदेश के छह इंजीनियरिंग कॉलेजों में बीटेक पाठ्यक्रमों और छह पॉलिटेक्निकल कॉलेजों के डिप्लोमा पाठ्यक्रम में मातृभाषा हिंदी में पढ़ाई की व्यवस्था की गई है। और मुख्यमंत्री ने कहा है कि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने बेहतर शिक्षण के लिए पांच C critical thinking, creativity, collaboration, curiosity और कम्युनिकेशंस को महत्वपूर्ण बनाया है। और प्रदेश में शिक्षा के क्षेत्र में इन सभी पर काम हो रहा है और राष्ट्रीय शिक्षा नीति में मातृभाषा में अध्ययन अध्यापन पर विशेष जोर दिया गया है। और नई शिक्षा नीति सच्चे अर्थों में ज्ञान, कौशल और संस्कार का त्रिवेणी संगम है। और नई शिक्षा नीति में ज्ञान के महत्व को पांच रूपों में समाहित किया किया गया है। और इसमें भारतीय विज्ञान, भारतीय ज्ञान और दर्शन परंपरा को पढ़ाई के माध्यम से नई पीढ़ियों को सौंपना, कॉन्सेप्ट की समझ आधारित शिक्षा व्यवस्था और शिक्षा को नंबर गेम गला काट प्रतियोगिता से मुक्त कर ग्रेडिंग तथा स्वस्थ प्रतिस्पर्धा में परिवर्तित करना शामिल है। और साथ ही शोध और अनुसंधान को बढ़ावा, शिक्षा को बहुआयामी बनाने में भी नई शिक्षा नीति का महत्वपूर्ण योगदान है, हिस्सा है। नई शिक्षा नीति आई ना 2020, उसी की बात हो रही है। मुख्यमंत्री ने कहा है कि प्रदेश में शिक्षा को कौशल विकास और रोजगार से जोड़ने के लिए प्रभावी कार्य जारी है और भोपाल में अंतर्राष्ट्रीय स्तर के कौशल शिक्षण के लिए ग्लोबल स्किल पार्क बनाया जा रहा है और प्रदेश में 10 संभागीय आईटीआई को आदर्श आईटीआई के रूप में विकसित किया जा रहा है। प्रदेश में नई स्टार्टअप नीति लागू कर दी गई है। स्कूल और कॉलेजों के पाठ्यक्रम में महापुरुषों की जीवनी, अमर शहीदों की गाथाएं, नैतिक शिक्षा का समावेश किया गया है। और हम हमारा प्रयास है कि प्रदेश में कुल अध्ययनरत विद्यार्थियों की तीन प्रतिशत नेशनल कैडेट कोर में भाग लें। और मुख्यमंत्री ने मुख्यमंत्री मेधावी विद्यार्थी प्रोत्साहन योजना, मुख्यमंत्री छात्र गृह योजना की जानकारी देते हुए कहा कि प्रदेश में शुरू हुए सीएम राइज स्कूल शिक्षा के क्षेत्र में क्रांति का सूत्रपात करेंगे। क्या करेंगे? सूत्रपात करेंगे। अगली खबर है, आप देखेंगे 23 अगस्त 2022 को केंद्रीय भारी उद्योग मंत्री महेंद्र नाथ पांडे ने बुरहानपुर स्थित एशिया की पहली कागज मिल नेपाल लिमिटेड का लोकार्पण किया है। इसे सात साल बाद पुनः शुरू किया गया है। और करीब आप देखें 2015 में रेनोवेशन के लिए इसे पूरी तरह से बंद कर दिया गया था और केंद्र सरकार से मिले करीब चार सौ उनहत्तर करोड़ रुपए की रिवाइवल पैकेज से मिल का नवीनी नवीनीकरण किया गया है। और पहले मिल की उत्पादन क्षमता अठासी हजार मैट्रिक टन प्रतिवर्ष थी और इसे अब बढ़ाकर एक लाख मैट्रिक टन प्रतिवर्ष से अधिक कर दिया गया है। यहाँ आधुनिक मशीनें भी लगाई गई हैं। यहाँ दो प्रकार का कागज तैयार होता है। पहला न्यूज़ प्रिंट दो जो आप देखें 40 से 45 जीएसएम का होगा, यह वेस्टेज कागज से लुगदी बनाकर तैयार किया जाएगा। तो वहीं दूसरी राइटिंग पेंटिंग पेपर होगा। और नेपाल लिमिटेड की शुरुआत 26 जनवरी उन्नीस सौ सैंतालीस को नायर प्रेस सिंडिकेट लिमिटेड ने एक निजी उद्यम के रूप में की थी। न्यूज प्रिंट उत्पादन के लिए दस national news print and paper mills limited के नाम गठित यह कंपनी 1981 तक भारत में एकमात्र न्यूज प्रिंट मैन्युफैक्चरिंग यूनिट थी। फिर आप देखेंगे अक्टूबर दो हज़ार अक्टूबर उन्नीस सौ उनचास में कंपनी के प्रबंधन को मध्य प्रांत बरार वर्तमान मध्य प्रदेश के तत्कालीन राज्य सरकार द्वारा अधिग्रहित कर लिया गया था और मिल में कमर्शियल उत्पादन शुरू होने के साथ ही देश के पहले प्रधानमंत्री पंडित जवाहरलाल नेहरू ने 26 अप्रैल उन्नीस सौ उनसठ को इसे देश को समर्पित किया था और 21 फरवरी उन्नीस सौ नवासी को कंपनी का नाम बदलकर नेपा लिमिटेड कर दिया गया था। ये स्थापना भी इसकी याद रखिएगा, हो सकता है क्वेश्चन पूछ ले डायरेक्ट ही। अगला, अगली खबर आपकी 25 अगस्त 2022 की है। इस दिन भारत सरकार के शिक्षा मंत्रालय ने राष्ट्रीय शिक्षा पुरस्कार 2022 के लिए चयनित देश के विभिन्न राज्यों के छियालीस फोर्टी सिक्स शिक्षकों के नाम की अंतिम सूची जारी की। इसमें मध्य प्रदेश के दो शिक्षकों के नाम शामिल हैं। कितने? दो। राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू चयनित शिक्षक शिक्षिकाओं को नई दिल्ली के विज्ञान भवन में 5 सितंबर शिक्षक दिवस के अवसर पर अवसर पर 2022 के राष्ट्रीय पुरस्कार प्रदान करेंगे। पुरस्कार के तौर पर शिक्षक शिक्षिकाओं को पचास हजार रुपए की राशि और सिल्वर मेडल दिया जाएगा। और शिक्षक दिवस पर भारत सरकार के शिक्षा मंत्रालय द्वारा दिए जाने वाले राष्ट्रीय शिक्षक पुरस्कार के लिए चयनित मध्य प्रदेश के दो शिक्षकों में रायसेन जिले के राजकीय प्राथमिक विद्यालय साले सालेगढ़ के शिक्षक नीरज सक्सेना और शाजापुर जिले की राजकीय उत्कृष्टता उच्च माध्यमिक विद्यालय की लेक्चरर ओम प्रकाश पाटीदार शामिल हैं। ये दोनों नाम याद रखिएगा। शिक्षक दिवस के अवसर पर शिक्षा मंत्रालय स्कूली शिक्षा और साक्षरता विभाग प्रतिवर्ष पाँच सितंबर को राष्ट्रीय समारोह का आयोजन करता है और जिसमें देश के सर्वश्रेष्ठ शिक्षकों को राष्ट्रीय पुरस्कार प्रदान किए जाते हैं। और पुरस्कारों के लिए शिक्षकों का चयन ऑनलाइन तीन स्तरीय चयन प्रक्रिया के जरिए पारदर्शी तरीके से किया जाता है। और शिक्षकों को राष्ट्रीय भुगतान पुरस्कार प्रदान करने का उद्देश्य देश के शिक्षकों के अनूठे योगदान को रेखांकित करना, ऐसे शिक्षकों का सम्मान करना जिन्होंने अपनी प्रतिबद्धता व परिश्रम से न सिर्फ स्कूली शिक्षा की गुणवत्ता में सुधार किया है बल्कि अपने छात्रों के जीवन को भी समृद्ध किया है। ये भी देखने को मिलेगा। अगली खबर की तरफ चलते हैं। ये पच्चीस चौबीस अगस्त 2022 को नई दिल्ली में आयोजित उन्नीसवें वार्षिक आउटलुक ट्रैवलर ट्रैवलर अवार्ड समारोह में मध्य प्रदेश के प्रसिद्ध पर्यटन स्थल मांडू को बेस्ट हेरिटेज डेस्टिनेशन के लिए आउटलुक ट्रैवलर जूरी पुरस्कार से सम्मानित किया गया है। केंद्रीय संस्कृति और पर्यटन मंत्री जी किशन रेड्डी की उपस्थिति में आउटलुक ट्रैवलर अवार्ड दिया गया है और मध्य प्रदेश पर्यटन निगम के प्रबंध संचालक एस विश्वनाथन ने यह पुरस्कार लिया है। और इस वर्ष पुरस्कारों का उन्नीसवां वर्ष था। वहीं इस वर्ष आउटलुक ग्रुप के शिखर सम्मेलन का विषय था यात्रा का तीसरा आयोग निर्धारित किया गया। इस वर्ष पुरस्कार का निर्णय एक शोध एजेंसी द्वारा यात्रा सर्वेक्षण और जूरी सदस्यों द्वारा प्रतिक्रियाओं की जांच के आधार पर किया गया है। किसे ये चुना गया है? मांडू को बेस्ट हेरी, हेरिटेज डेस्टिनेशन के लिए आउटलुक ट्रैवलर जूरी पुरस्कार दिया गया है। चलिए आगे चलते हैं हम लोग।
अगली खबर है आपकी, 27 अगस्त 2022 को मुख्यमंत्री साहब ने इंदौर के अमरदास हॉल में आयोजित रोजगार दिवस कार्यक्रम में मध्य प्रदेश के पहले toy cluster Indore international toy cluster का वर्चुअल शिलान्यास किया है। और इस अवसर पर मुख्यमंत्री ने उद्यमिता विकास प्रशिक्षण के लिए ई लर्निंग मॉड्यूल भी लॉन्च किया है। और मुख्यमंत्री ने कहा है कि प्रदेश में चवालीस क्लस्टर स्वीकृत किए गए हैं, जिनमें से आप देखिए चौरासी करोड़ रुपए की लागत से बने इस टॉय क्लस्टर का शुभारंभ इंदौर में किया गया है। और मध्य भारत के इस पहले टॉय क्लस्टर में 20 लघु इकाइयां स्थापित होंगी और 2000 से अधिक लोगों को रोजगार के अवसर भी मिलेंगे। और इस क्लस्टर के प्रथम चरण में 80 करोड़ रुपए का निवेश संभावित है। इसी तरह के विभिन्न क्लस्टरों के माध्यम से प्रदेश में न केवल निवेश बढ़ेगा बल्कि रोजगार के अवसर कई गुना अधिक तेजी से प्रदान किए जाएंगे। और मुख्यमंत्री ने कार्यक्रम में हर माह प्रदेश में भर में रोजगार दिवस मनाए और ढाई लाख बेरोजगारों को रोजगार से जोड़ने की घोषणा की है। और मुख्यमंत्री ने स्वरोजगार योजना के अंतर्गत हितग्राहियों को चेक ऋण स्वीकृति पत्र वितरित किए हैं और स्वरोजगार के लिए पचहत्तर हजार से अधिक हितग्राहियों को चार सौ छियासठ करोड़ रुपए की सहायता उपलब्ध कराई है। और मुख्यमंत्री द्वारा चयनित लाभार्थियों को लाभ प्रमाण पत्र भी वितरित किए गए हैं। और याद रहे बारह जनवरी 2022 को मध्य प्रदेश में प्रथम रोजगार दिवस का आयोजन किया गया था और जिसमें प्रदेश के पांच लाख से अधिक लोगों को विभिन्न योजनाओं के तहत रोजगार प्रदान किया गया। और इकतीस मार्च 2022 तक विभिन्न योजनाओं का लाभ देकर लगभग तेरह लाख हितग्राहियों को सात सात हजार करोड़ रुपए का ऋण स्वीकृत किया गया था। तो ये भी आपको देखने को मिलेगा। अगली खबर आप देखेंगे, 27 अगस्त 2022 को मध्य प्रदेश के उच्च शिक्षा मंत्री मोहन यादव ने भारतीय पर्यटन एवं यात्रा प्रबंधन संस्थान में चार दिवसीय ग्वालियर अंतर्राष्ट्रीय साहित्य महोत्सव का शुभारंभ किया है। और उद्भव सांस्कृतिक एवं सांस्कृतिक एवं खेल संस्थान द्वारा अपनी स्थापना के 25वें वर्ष में अपने नवगठित विकल्प उद्भव साहित्यिक मंच के तत्वाधान में केंद्रीय अकादमिक स्कूल एवं अखिल भारतीय साहित्य परिषद के सहयोग से प्रथम अंतर्राष्ट्रीय ग्वालियर साहित्य उत्सव का आयोजन 27 से 30 अगस्त 2022 तक किया जा रहा है। ग्वालियर चंबल अंचल के साहित्य साधकों की साधना को अंतर्राष्ट्रीय मंच पर लाने के उद्देश्य से इस साहित्य उत्सव का आयोजन किया जा रहा है। इस साहित्य उत्सव में अंचल के साहित्यकारों का राष्ट्रीय और अंतर्राष्ट्रीय साहित्यकारों के साथ साक्षात्कार भी होगा। ठीक है, तो ये भी याद रखना चाहिए। अगली खबर है 29 अगस्त 2022 को मध्य प्रदेश के पावर ट्रांसमिशन कंपनी के प्रबंध संचालक इंजीनियर सुनील तिवारी ने बताया कि Madhya Pradesh power transmission company ने नवाचार करते हुए महानगर इंदौर के पारेषण नेटवर्क को मजबूती और विश्वसनीयता प्रदान करने के लिए प्रदेश के पहले GIS gas insulated switch gear sub station को ऊर्जीकृत किया है। और प्रबंध संचालक सुनील तिवारी ने बताया कि इंदौर में विद्युत की बढ़ती मांग को देखते हुए Madhya Pradesh power transmission company को इंदौर शहर में अतिरिक्त सब स्टेशन के निर्माण की जरूरत महसूस हुई है। इंदौर जैसी घनी आबादी में परंपरागत सब स्टेशन के निर्माण के लिए पर्याप्त भूमि की उपलब्धता नहीं होने के कारण Madhya Pradesh power transmission company ने इंदौर में GIS sub station gas insulated switch gear sub station तैयार करने का निर्णय लिया है। और करीब 36 करोड़ 50 लाख रुपए की अनुमानित लागत से निर्मित इंदौर के महालक्ष्मी नगर में 50 एमवीए क्षमता के साथ सब स्टेशन को ऊर्जीकृत किया गया है। और मध्य प्रदेश का यह पहला जीआईएस उच्च अति उच्च दाब सब स्टेशन है जो मध्य प्रदेश पावर ट्रांसमिशन कंपनी के पारेषण नेटवर्क में जुड़ा है। और इस सब स्टेशन के प्रारंभ होने हो जाने से इंदौर के पूर्व पूर्वी क्षेत्र में विद्युत पारेषण व्यवस्था को मजबूती मिलने के साथ इंदौर को अति उच्च दाब सब स्टेशन का एक और विकल्प उपलब्ध हो गया है। और इसमें बात देखेंगे कि जीआईएस सब स्टेशन के निर्माण में परंपरागत एयर इंसुलेटेड सब स्टेशनों के मुकाबले कम भूमि की जरूरत पड़ती है। और इस तकनीक से सब स्टेशन के निर्माण का बजट परंपरागत सब स्टेशन की तुलना में लगभग ढाई गुना अधिक रहता है। पर मध्य प्रदेश पावर ट्रांसमिशन कंपनी ने इंदौर की जरूरत को देखते हुए इस निर्माण की मंजूरी दी है। और गैस इंसुलेटेड चैम्बर में रहने के कारण इन सब स्टेशनों के उपकरणों में कम खराबी आती है और इन्हें मेंटेनेंस फ्री सब स्टेशन भी कहा जाता है। तो ये भी देखने को मिलेगी। अगली खबर है, आप देखिए 30 अगस्त 2022 को मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान की अध्यक्षता में हुई राज्य मंत्रिपरिषद की बैठक में मध्य प्रदेश योग आयोग के गठन के अनुसमर्थन के साथ ही अन्य महत्वपूर्ण निर्णय लिए गए हैं। और मंत्रिपरिषद ने राज्य के प्रत्येक नागरिक को स्वस्थ जीवन शैली और निरोग जीवन जीने की सुविधा प्रदान करने के उद्देश्य से मध्य प्रदेश योग आयोग का गठन का अनुसमर्थन किया है। आयोग अपनी गतिविधियों का संचालन महर्षि पतंजलि संस्कृत संस्थान के माध्यम से करेगा। मध्य प्रदेश योग आयोग का प्रशासकीय विभाग स्कूल शिक्षा विभाग होगा। आयोग में राज्य शासन द्वारा मनोनीत योग के क्षेत्र में कार्यरत एवं अति विशिष्ट योगदान देने वाले अशासकीय व्यक्ति अध्यक्ष रहेंगे। और महर्षि पतंजलि संस्कृत संस्थान के अध्यक्ष पदेन योग आयोग के उपाध्यक्ष के रूप में रहेंगे। और राज्य शासन द्वारा मनोनीत मनोनीत योग के क्षेत्र में अनुभव रखने वाले पाँच व्यक्ति अशासकीय सदस्य के रूप में रहेंगे। महर्षि पतंजलि संस्कृत संस्थान के निदेशक पदेन सचिव के रूप में काम करेंगे इसमें। और योग आयोग का पंजी, पंजीयन सोसाइटी एक्ट में किया जाएगा। स्कूली शिक्षा, उच्च शिक्षा, तकनीकी शिक्षा, आयुष चिकित्सा शिक्षा, सामाजिक न्याय, खेल एवं युवा कल्याण, जनजातीय कार्य तथा अनुसूचित जाति विकास और पिछड़ा वर्ग अल्पसंख्यक कल्याण विभाग के अपर मुख्य सचिव, प्रमुख सचिव और सचिव के प्रतिनिधि शासकीय सदस्य होंगे। अशासकीय सदस्यों का कार्यकाल पाँच साल का होगा। और मंत्रिपरिषद ने विशेष प्रकरण मना मानते हुए बैडमिंटन खिलाड़ी प्रियांशु राजावत को थॉमस कप में स्वर्ण पदक अर्जित करने पर 10 लाख रुपए प्रोत्साहन रूप देने का निर्णय लिया है। और मंत्रिपरिषद द्वारा खनिज साधन विभाग में खनिज राजस्व बकाया की वसूली के लिए समाधान योजना भी शुरू की है। समाधान योजना खनिज राजस्व से संबंधित है। योजना में वर्ष 1960 से वर्ष 2009-10 तक खनिज राजस्व बकाया पर देय ब्याज पूर्णता माफ कर दिया गया है। 2011 10-11 से 2019-20 तक की अवधि में 5 लाख रुपए तक बकाया राशि पर देय ब्याज पूर्णता माफ और 5 लाख रुपए से अधिक बकाया राशि पर देय ब्याज पर 18% की छूट देने का निर्णय लिया है। और इसके अनुसार छूट देने के बाद मूल बकाया राशि 60 करोड़ 7 लाख रुपए के विरुद्ध ब्याज सहित राशि छियासठ करोड़ अड़तालीस लाख रुपए वसूली सुनिश्चित हो सकेगी। और समाधान योजना 31 अक्टूबर 2022 तक लागू रहेगी। और यदि खनिज बकाया के विरुद्ध न्यायालयीन वाद प्रचालित है तब इस योजना में राशि जमा होने पर वाद वापस लिया जा सकेगा। योजना के लागू होने से वर्ष उन्नीस सौ साठ इकसठ से वर्ष दो हज़ार उन्नीस बीस तक की लंबित बकाया राशि की वसूली सुनिश्चित हो सकेगी।
और मंत्रिपरिषद ने मध्य प्रदेश में निजी विश्वविद्यालय संस्थान संचालन संशोधन विधेयक 2022 को पुनर्स्थापित करने के के प्रारूप को अनुमोदित भी किया है। संशोधन विधेयक 2022 के अनुसार अध्यादेश से पूर्व में प्रेस्टीज विश्वविद्यालय इंदौर, टाइम्स विश्वविद्यालय भोपाल, डॉक्टर प्रीति ग्लोबल विश्वविद्यालय शिवपुरी और एल एन सी टी विद्यापीठ विश्वविद्यालय इंदौर को स्थापित किया गया है। और इसके साथ ही अन्य तीन निजी विश्वविद्यालय अमलतास विश्वविद्यालय देवास, आर्यावर्त विश्वविद्यालय सीहोर, विक्रांत विश्वविद्यालय ग्वालियर की स्थापना के लिए विधेयक के प्रारूप को अनुमोदित किया गया है। और संस्कृत भाषा और उसके साहित्य के अध्या-, अध्यापन क्षेत्र में अनुसंधान और व्यापक अध्ययन को बढ़ावा देने के प्रयोजन से स्कूल स्तर पर संस्कृत शिक्षा को विनियो-, विनियमित करने के लिए उससे सशक्त एवं अनुषांगिक अन्य विषयों के लिए एक अधिनियम के माध्यम से महर्षि पतंजलि संस्कृत संस्थान की 2008 में स्थापना हुई। इसका मुख्यालय एमपी नगर भोपाल में आपको देखने को मिलेगा। और इस तरह से आप देखेंगे कि अगस्त 2022 में जो घटनाएं घटी हैं मध्य प्रदेश में, उनका एक ओवरव्यू हो गया। अगली क्लास में हम लोग सितंबर 2022 की जो घटनाएं रहेंगी उनके बारे में भी बात कर लेंगे। आपके कोई सवाल हो, सुझाव हो मेरे लिए तो आप लोग नीचे बता सकते हैं।